हेलो एवरीवन, नमस्कार। एकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर प्रयोगशाला परिचारक की एमसीक्यू श्रृंखला में मैं B.K PATEL आप लोगों का फिर से वेलकम करता हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रयोगशाला परिचारक परीक्षा को लेकर के साइंस की एमसीक्यू सीरीज हम चला रहे हैं, जिसके अंतर्गत ये एमसीक्यू सीरीज की तीसरी क्लास है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ एंड इंडियन जीएस की एमसीक्यू सीरीज भी यूट्यूब पे चलाई जा रही है, जो आगामी प्रयोगशाला परिचारक, एडीओ, सीजीपीएससी प्री या व्यापम के आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। आप इस क्लास सहित बाकी सभी क्लास का पीडीएफ निःशुल्क रूप से हमारे एप्लीकेशन में डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन के free content फोल्डर में आपको सारे पीडीएफ क्रम से मिल जाएँगे। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है एवं फर्स्ट कमेंट बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ प्रयोगशाला परिचारक के लिए क्रैश कोर्स भी मात्र नौ सौ नब्बे रुपये में अवेलेबल है। भृत्य, चौकीदार एवं स्वीपर के लिए भी नौ सौ नब्बे रुपये में क्रैश कोर्स अवेलेबल है। ये सारे क्रैश कोर्स भी आप हमारे एप्लीकेशन से परचेस कर सकते हैं। इसके अलावा आगामी एडीओ परीक्षा के लिए, सीजीपीएससी प्री परीक्षा के लिए, व्यापम के लिए, Chhattisgarh special all in one course, बहुत सारे कोर्स आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिल जाएँगे। एप्लीकेशन में जो है सभी कोर्स आपको अलग-अलग फोल्डर में देखने को मिल जाएँगे। यहाँ पे आप हमारे जितने भी पेड कोर्सेस हैं उनको चेक कर सकते हैं। इसको स्क्रॉल करेंगे, नीचे की ओर जाएँगे, आपको free content फोल्डर मिलेगा। उस free content फोल्डर में ये जो सारे एमसीक्यू सीरीज चल रहे हैं उनके पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं और पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने रख रहा हूं। पहला क्वेश्चन है, देखिए, निम्न में से किसने अष्टक सिद्धांत दिया था? A Lavoisier, B Mendeleev, C Newlands, D Dobereiner. Generally क्या है, मैं बायोलॉजी के क्वेश्चन से शुरुआत करता हूं, लेकिन इस बार मैंने फिजिक्स केमिस्ट्री के क्वेश्चन से जो है वो आपका शुरुआत किया है। बायोलॉजी के जो क्वेश्चन है हम वो अंतिम पड़ाव में जो है वो आपका करेंगे। तो बताइए किसने जो है वो आपका अष्टक सिद्धांत प्रतिपादित किया था? ठीक है, तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बेटा वो हो जाएगा सी। अष्टक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? न्यूलैंड के द्वारा दिया गया है। न्यूलैंड ने क्या किया था कि जो उस समय, मतलब जब आपका <clears throat> केवल लगभग जो है पचपन छप्पन के आसपास तत्व जो है वो आपके ज्ञात थे, उन्होंने सारे जो आपके तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के क्रम में एक तालिका में व्यवस्थित किया। तो उन्होंने पाया कि प्रत्येक तत्व जो है आठ स्थान आगे वाले तत्व के जो है वो आपका समान था, है ना। हर तत्व जो है वो आपका अपने आगे आने वाले आठवें तत्व से उसके गुण धर्म मिलते थे।
लेकिन बाद में ये जो न्यूलैंड का अष्टक नियम है वो अस्वीकार कर दिया गया। बाद में जब ज़्यादा तत्वों की खोज हुई तब न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत की कुछ सीमाएँ सामने के लिए आए कि जो अष्टक सिद्धांत है वो केवल कैल्शियम तक ही लागू होता है। ये भी प्रश्न बन सकता है, न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत कहाँ तक लागू होता है? तो केवल कैल्शियम तक ही जो है वो आपको लागू हो, मतलब इसका सिद्धांत लागू होता है। कैल्शियम के बाद जो है प्रत्येक आठवें तत्व में जो गुणधर्म समान होना पाया जाता है वो नहीं देखा गया, अर्थात बाद में जो है कई नए तत्व खोजे गए और इनके जो आपके गुण हैं वो न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत से जो है आपका समानता नहीं रखते थे। ठीक है, तो याद रखना अष्टक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? न्यूलैंड के द्वारा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आंसर दीजिएगा आप। ठीक है, देखिए क्या है, हम आपके जो आ, कमेंट है वो पढ़ नहीं पाते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि हजारों लोग वीडियो देखते हैं तो उस हिसाब से कमेंट भी आने चाहिए। ठीक है, प्रेसबायोपिया को सही करने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला लेंस कौन सा होता है? A bifocal lens, B cylindrical lens या बेलनाकार लेंस, सी उत्तल लेंस, डी अवतल लेंस। ठीक है, जो आपके दृष्टि दोष होते हैं खास करके नेत्र लेंस के कारण, ठीक है, अलग अलग प्रकार के दृष्टि दोष होते हैं, उसमें अलग अलग प्रकार के लेंस यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये जो प्रेसबायोपिया होता है, है ना, अभी मैं हिंदी नाम नहीं बता रहा हूँ, अभी आगे एक्सप्लेन करूंगा तो हिंदी नाम भी बता दूंगा, उसमें कौन सा लेंस यूज करते हैं। ठीक है, तो प्रेसबायोपिया में याद रखना बाईफोकल लेंस जो है वो आपका यूज किया जाता है। बाईफोकल लेंस बेसिकली उत्तल और अवतल लेंस दोनों का मिक्सचर होता है, है ना। दृष्टि दोष एक ऐसा टॉपिक है जहां से प्रश्न बनेगा, मतलब बनेगा, मतलब संभावनाएं प्रोबेबिलिटी जो है वो आपका 99% है। तो उसके लिए मैं सारे के सारे जो दृष्टि दोष है उसको मैं एक नज़र आपको समझा देता हूं। हालांकि थ्योरी वाले क्लास में मैं इसको डिटेल में समझाता हूं, अभी मैं पूरा डिटेल बताऊंगा तो टाइम लगेगा। एक तो देखो, सबसे पहले होता है मायोपिया, या उसको कहा जाता है निकट दृष्टि दोष, या उसको सूक्ष्म दृष्टि दोष भी कहते हैं। सूक्ष्म दृष्टि दोष बोलो, निकट दृष्टि दोष बोलो या मायोपिया बोलो, एक ही बात है। अगला दृष्टि दोष आपको याद रखना है दूर दृष्टि दोष, जिसको हाइपरोपिया जो है वो आपका कहा जाता है, इसको दीर्घ दृष्टि दोष भी कहते हैं। उसके बाद एक आपको याद रखना है जरा दृष्टि दोष, जो अभी आ, मैंने क्वेश्चन में पूछा है, इसी को इंग्लिश में कहा जाता है प्रेस बायोपिया, जरा दृष्टि दोष या प्रेस बायोपिया। और एक होता है बेटा एस्टिग्मेटिज्म, या इसको अबिंदुकता या दृष्टि वैषम्य के नाम से भी जाना जाता है। सब में जो है कहना चाहिए अलग अलग प्रकार का लेंस यूज होता है। सभी जो नेत्र दोष हैं वो अलग अलग प्रकार की इनकी प्रकृति होती है। जैसे जो निकट दृष्टि दोष होता है उसमें निकट की वस्तु तो साफ दिखाई देती है, लेकिन दूर की वस्तु साफ नहीं दिखाई देती। रीजन ये होता है कि मानव नेत्र की जो आपका लेंस होता है उसकी गोलाई पड़ जाती है।
गोलाई बढ़ने के चलते उसकी फोकस दूरी कम हो जाती है। फोकस दूरी कम हो जाती है तो प्रतिबिंब रेटिना पर न बन करके रेटिना से पहले बनने लगता है। तो अब हमको क्या करना पड़ेगा? फोकस दूरी बढ़ाना पड़ेगा, उस प्रकाश किरणों को थोड़ा फैलाना पड़ेगा। फैलाने के लिए कौन सा लेंस होता है? अवतल लेंस। इसीलिए निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का यूज करते हैं। उसके बाद दूर दृष्टि दोष, पिछले सेशन में मैंने इसका क्वेश्चन भी रखा था। दूर दृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तु साफ दिखाई देती है लेकिन पास की वस्तु साफ नहीं दिखाई देती। इसका कारण होता है हमारा जो नेत्र लेंस है, मानव नेत्र का जो आपका नेत्र लेंस है, उसकी गोलाई घट जाती है, अर्थात लेंस जो है वो पतला हो जाता है। पतला हो जाता है तो प्रकाश किरणें फैलने लगती हैं, फोकस दूरी उसकी बढ़ जाती है, प्रतिबिंब रेटिना पर न बनकर के रेटिना से आगे अर्थात रेटिना से दूर बनता है, इसीलिए इसको दूर दृष्टि दोष कहते हैं। और इसको दूर करने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा? फोकस दूरी को कम करना पड़ेगा। फोकस दूरी कम करने के लिए कौन सा लेंस बेस्ट है? जिसकी मतलब जिसकी गोलाई ज्यादा रहती है, अर्थात उत्तल लेंस बेस्ट रहता है इसके लिए। उसके बाद मैं अगले दृष्टि दोष पे आता हूँ, जिसको जरा दृष्टि दोष कहते हैं, जो हमारे क्वेश्चन का हिस्सा है आज के। इसको प्रेसबायोपिया भी कहा जाता है। जरा शब्द, जरा मतलब होता है बुढ़ापा। जब आदमी बूढ़ा हो जाता है, मांसपेशियां जब शिथिल हो जाती हैं, तो बेटा क्या होता है कि ये जो मानव नेत्र का लेंस होता है, इसके ऊपर ना ऐसे सिलियरी मांसपेशियां लगे रहती हैं। ये सिलियरी मांसपेशियां जब लेंस को दबाती हैं तब लेंस मोटा होता है। ये सिलियरी मांसपेशियां ऐसे खींचती हैं तो लेंस पतला होता है। तो लेंस की फोकस दूरी कम या ज्यादा करने का काम सिलियरी मांसपेशियों का होता है। लेकिन बुढ़ापे के चलते हमारी जो सिलियरी मांसपेशियां होती हैं वो शिथिल हो जाती हैं, काम करना बंद कर देती हैं। ठीक है, तो हम हमारा फोकल लेंथ कम ज्यादा करने का कैपेसिटी आंख का खत्म हो जाता है, है ना। अब पास की कोई वस्तु है उसको फोकस करने के लिए फोकस दूरी कम करना पड़ेगा। अभी सिलियरी मांसपेशियों ने अगर मैं ऐसा पास का वस्तु देखा तो वो दबा के रखे हैं, दूर का देखना है तो वो फैला के रखते हैं। ठीक है, तो न तो वो दबा पा रहे हैं न तो वो फैला पा रहे हैं सिलियरी मांसपेशियां। तो आपको न तो दूर की वस्तु साफ दिखाई देगी न तो पास की वस्तु साफ दिखाई देगी। अर्थात आपको उत्तल लेंस की भी आवश्यकता होगी और अवतल लेंस की भी आवश्यकता होगी। तो दो प्रकार का फोकस दूरी वाला लेंस चाहिए, इसीलिए इस प्रकार के लेंस को बाईफोकल लेंस कहते हैं, या इसको हिंदी में द्विफोकसी लेंस भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, ऊपर की ओर अवतल लेंस लगा रहता है और नीचे की ओर देखना थोड़ा सा अलग से ऐसा दिखता रहता है। पापा दादा लोगों का चश्मा आपने देखा होगा, नीचे की ओर उत्तल लेंस लगा रहता है। कुछ पेपर वगैरह बुक वगैरह पढ़ना रहता है तो ऐसे नीचे देख के पढ़ते हैं तो वहां पे उत्तल लेंस काम आता है। और दूर मान लो टीवी वगैरह ऐसा कुछ देखना रहता है तो वहां पे ऐसे करके देखते हैं तो वहां पे अवतल लेंस काम आता है। तो यही कहलाता है प्रेसबायोपिया या जरा दृष्टि दोष, जिसमें बाईफोकल लेंस या द्विफोकसी लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा एक दृष्टि दोष और जान लो आप, जिसको एस्टिग्मेटिज्म, अबिंदुकता या दृष्टि वैषम्य भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, कि रेटिना पर एक से अधिक फोकस बिंदु बन जाते हैं, जिससे मनुष्य जो है आपका आड़ी और आपका तिरछी ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस में विभेद नहीं कर पाता। इसको दूर करने के लिए बेलनाकार लेंस या सिलेंड्रिकल लेंस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे और क्वेश्चन कराने हैं, इसीलिए मैं इन चीजों को थोड़ा सा फास्ट बताया हूँ, है ना। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लो बेटा, टिंडल इफेक्ट से क्वेश्चन है कि जो टिंडल प्रभाव होता है या टिंडल इफेक्ट होता है वो किस कारण से होता है। ए प्रकाश का प्रकीर्णन, बी प्रकाश का विक्षेपण, सी प्रकाश का अपवर्तन, डी प्रकाश का परावर्तन। फिजिक्स के प्रकाश वाले टॉपिक से ये क्वेश्चन है। टिंडल प्रभाव के लिए उत्तरदायी क्या चीज है? देखो प्रकाश के तो बहुत सारे गुणधर्म है, प्रकाश का परावर्तन भी होता है, अपवर्तन भी होता है, विक्षेपण भी होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन भी होता है। तो इसमें से टिंडल प्रभाव किसकी वजह से होता है? तो याद रखना जो टिंडल प्रभाव होता है उसका कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन, है ना। प्रकाश का किसी बिंदु से टकरा करके फैल जाना क्या कहलाता है? प्रकाश का प्रकीर्णन। यहां से कई प्रकार के प्रश्न बनते हैं कि भाई आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? उत्तर है प्रकाश का प्रकीर्णन। या समुद्र नीला क्यों दिखाई देता है? उत्तर है प्रकाश का प्रकीर्णन। टिंडल प्रभाव का जो मेन सिद्धांत है वो भी क्या है आपका? प्रकाश का प्रकीर्णन। टिंडल प्रभाव में एक्चुअल में होता क्या है कि जब प्रकाश किरणों को सूक्ष्म कणों से गुजारा जाता है या प्रकाश किरणें जब सूक्ष्म कणों से टकराती हैं तो वो बिखर जाती हैं, और खास करके जब इसको किसी कोलाइडी माध्यम में गुजारा जाता है तो प्रकाश का मार्ग स्पष्ट रूप से दिखने लगता है, वही टिंडल प्रभाव है। इसको सिंपल एग्जांपल के माध्यम से समझाता हूँ। आप घर में ऐसे बैठे रहते हो, ठीक है, आजकल के तो जो पक्के मकान होते हैं उसमें ऐसा होता नहीं है, लेकिन पुराने जमाने में जब खप्पर के छत होते थे तो कई बार छत में छेद होता था, वहां से प्रकाश, घर भीतर अंधेरा होता था, वहां से प्रकाश उस छेद में ऐसे ऐसे एकदम सीधे जो है वो आपका लेजर सरीके दिखता था, और थोड़ा मोड़ा धूल उड़ता था तो वो धूल जो है स्पष्ट रूप से उस प्रकाश के मार्ग में दिखता था। वो एक प्रकार का टिंडल प्रभाव जैसा ही है। हालांकि टिंडल प्रभाव कोलाइडी विलयन में जो है वो आपका बोलना चाहिए कि सिद्ध किया गया था, लेकिन एक तरीका बता दे रहा हूं, कुछ ऐसा मान के चलो, ठीक है। तो टिंडल प्रभाव का कारण, कारण क्या होता है? प्रकाश का प्रकीर्णन। अगला क्वेश्चन बेटा देख लो, तारों का टिमटिमाना मुख्य रूप से किसके कारण होता है, है ना। ये जो प्रकाश किस प्रकार के क्वेश्चन है ना वो बड़े ही रोचक होते हैं और पूछे जाते हैं कि हीरे क्यों चमकते हैं, तारे क्यों टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, पानी के भीतर वायु का बुलबुला क्यों चमकता है। सुनने में लगता है सभी का रीजन एक ही होता होगा, परावर्तन अपवर्तन, ऐसा नहीं है, सबका कारण अलग अलग रहता है। यहाँ पे बात हो रही है कि तारे क्यों टिमटिमाते हैं। बोलते हैं ना twinkle twinkle little star, twinkling मतलब चमकना, ऐसे चमचमाते रहते हैं, कभी कम प्रकाश कभी ज्यादा प्रकाश। कारण क्या है भाई? विवर्तन है, अपवर्तन है, परावर्तन है या अभिवहन है।
है ना। तारों के टिमटिमाने का कारण होता है बेटा प्रकाश का अपवर्तन, रिफ्रैक्शन, ठीक है। अब अपवर्तन क्या होता है मेरे ख्याल से आप जानते होंगे, नहीं जानते तो मेरे ख्याल से यूट्यूब में मैंने इसको पढ़ाया हुआ है, आप देख लेना, वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा हमारे। फिर भी मैं थोड़ा सा बता देता हूं कि जब प्रकाश किरण किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, अब माध्यम में क्या हो सकता है, ठोस, द्रव, गैस। तो मान लो ऊपर का माध्यम मैं गैस मान लेता हूं, नीचे का माध्यम मैं द्रव मान लेता हूं, तो एक माध्यम हो गया गैस, दूसरा माध्यम हो गया द्रव। तो जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। जाना चाहिए इसको सीधा, लेकिन सीधा जाएगी नहीं, ठीक है, या तो ऊपर की ओर झुकेगी या तो नीचे की ओर झुकेगी। तो जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर उसका अपने मार्ग से विचलित हो जाना ही प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है, है ना। अब देखो, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है, किसमें झुकता है, किसमें बाहर की ओर जाता है, वो हम डिटेल में अपवर्तन वाले टॉपिक में पढ़ते हैं। बट यहाँ पे मैं बता दूं कि प्रकाश का जो आपका किरण है वो अपने मार्ग से विचलित क्यों होता है, उसका कारण है उस माध्यम के अणु, या और दूसरे भाषा में बोलूं तो उस माध्यम की सघनता, है ना। अब क्या होता है, ठोस द्रव गैस, ठोस द्रव, ठोस में अणु पास पास होते हैं, द्रव में जो अणु होते हैं वो अपेक्षाकृत दूर होते हैं, गैस में और दूर दूर होते हैं। तो जो माध्यम जितना डेंस होगा, जो माध्यम जितना सघन होगा, वहां प्रकाश किरणें उतनी ज्यादा विचलित होंगी। और जो माध्यम जितना विरल होगा, है ना, कम डेंस होगा, वहां प्रकाश किरणें उतनी कम विचलित होंगी। तो होता क्या है, तारे के चमकने से इसका क्या कारण है भाई? अब देखो, मान लो यहाँ पे आप खड़े हो बेटा रात को, है ना, और यहाँ दूर कहीं तारा है। तारे का डिजाइन ऐसा जो हम बनाते हैं ना, मतलब ऐसा ये एक्चुअल में होता नहीं है, तारा तो गोल होता है, सूर्य है ना तारा एक प्रकार का, और वो बहुत दूरी पर स्थित है। हमारे जितने भी ग्रह उपग्रह हैं उनसे लाखों करोड़ों आपका किलोमीटर दूर पर जो है या प्रकाश वर्ष दूर पर जो है वो आपके स्थित है। तो होता क्या है कि जब वो उनकी प्रकाश किरण जब आती है, ये है पृथ्वी, और पृथ्वी का मान लो ये धरती है, और एक निश्चित लेयर तक पृथ्वी का एटमॉस्फेयर है, मतलब पृथ्वी में क्या है आपका वायुमंडल, ठीक है, और उसके ऊपर क्या है फिर आपका निर्वात है, अंतरिक्ष में तो निर्वात है, कोई माध्यम ही नहीं है। तो जब कोई माध्यम ही नहीं रहेगा तो वहां पे प्रकाश किरणें विचलित नहीं होंगी। आप मान लो स्पेस स्टेशन में बैठे हो <clears throat> या अंतरिक्ष में गए हो घूमने, अंतरिक्ष में तारों को देखोगे तो अंतरिक्ष में तारे नहीं टिमटिमाएंगे, वो स्टेबल दिखाई देंगे आपको। क्यों? क्योंकि उनका मार्ग विचलित नहीं होगा। क्यों विचलित नहीं होगा? क्योंकि वहां पे कोई माध्यम ही नहीं है, सघन विरल का खेल ही नहीं है।
लेकिन जैसे ही वो प्रकाश किरण वायुमंडल में एंटर करेगी, अब वायुमंडल में वायु है, जलवाष्प की बूंदें हैं, कहीं पे माध्यम सघन होगा, कुछ लेयर कुछ लेयर विरल होगा, फिर कुछ लेयर सघन होगा, फिर कुछ लेयर विरल होगा, तो वायु के ही कई परतों में वायु की सघनता विरलता बदलते जाती है। कभी प्रकाश किरण अभिलंब की ओर झुकेगा, कभी बाहर हटेगा, कभी झुकेगा, कभी बाहर हटेगा। तो यहाँ पे जो खड़ा हुआ है व्यक्ति, उसको कभी प्रकाश किरण इधर से आती हुई दिखाई देगी, कभी इधर से, कभी इधर से, कभी इधर से। तो तारा स्टेबल उसको नहीं दिखाई देगा, ऐसा लगेगा कि वो टिमटिमा रहा है। तारा अपनी जगह पे है, उसका प्रकाश भी आपका सीधे तौर पर सीधे ही आ रहा है, क्योंकि भाई प्रकाश तो अनुप्रस्थ तरंग है ना, वो तो सीधी रेखा में ही गमन करती है, उसका गुण ही है वो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जैसे ही वो वायुमंडल में प्रवेश करता है, वायु की सघन विरल परतों के कारण, क्योंकि वायु में जो ताप में अंतर होता है उसके चलते जो है वो परतें सघन और विरल होने लगती हैं, ठीक है, जिसके चलते उसमें अपवर्तन होता है बार बार। और पृथ्वी पे जो व्यक्ति खड़ा है उसको ऐसा लगता है कि तारा टिमटिमा रहा है। तो तारे के टिमटिमाने का रीजन आप याद रखना क्या होता है, प्रकाश का अपवर्तन। अगले क्वेश्चन की ओर जाएँ, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, गैसीय अवस्था में मौजूद किसी पदार्थ के उसके तापमान या दाब में परिवर्तन के कारण तरल अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया को कहा जाता है। ए वाष्पीकरण, बी संतृप्तिकरण, सी संघनन, डी रूपांतरण, है ना। क्या है वो बताइए, चलिए आंसर दीजिए। पांचवा का उत्तर क्या होगा? हिंदी में बड़ा जटिल लिख दिया है, कुछ है नहीं एक्चुअल में। क्या बोल रहा है, कोई पदार्थ गैसीय अवस्था में है, उसके तापमान या दाब में हम जब परिवर्तन कर दिए तो वो तरल अवस्था में आ गया। गैस से वो किस अवस्था में आ गया, द्रव अवस्था में, है ना। पदार्थ की अलग अलग अवस्थाएँ पढ़ते हैं, ठोस, द्रव, गैस, और पदार्थ की अवस्थाओं में परिवर्तन कैसे होता है ये भी हम पढ़ते हैं कि भाई क्वथनांक क्या होता है, गलनांक क्या होता है, आपका फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, अब मेल्टिंग पॉइंट मतलब संघनन क्या होता है, ऊर्ध्वपातन क्या होता है, सब्लिमेशन जिसको कहा जाता है। तो उसी में हम एक पढ़ते हैं बेटा क्या, संघनन। एक चीज क्या पढ़ते हैं अपन, संघनन, कंडेंसेशन जिसको कहा जाता है। संघनन क्या होता है, गैस जब ठंडा होकर के आपका द्रव में बदल जाता है उसको संघनन कहते हैं। आप कोई भी बर्तन लेते हो ना, ऐसा बर्तन लेते हो, ये मान लो आपका बर्तन है, इसमें आपने पानी भर दिया, नीचे से इसमें बर्नर लगा दिया, चालू किया, अब इससे आपका द्रव गैस में बदलने लगा। लेकिन सामने कोई पतीला रख देते हो यहाँ पे, तो फिर से यहाँ पे ऐसा वो जो गैस है संघनित होकर के द्रव में बदल जाता है।
वही प्रक्रिया क्या है आपका? संघनन है। ठीक है, ताप में अंतर के चलते ही संघनन होता है। ऊपर कोई अवरोध मिलता है और थोड़ा ताप कम होता है तो गैस पुनः द्रव में बदल जाता है। ठीक है, जैसे ये देखो, आप जनरली जो है आप कोई पानी बॉटल लेते होगे, ऐसा ठंडा फ्रिज से निकालते होगे, कुछ देर बाद जो है उसके चारों तरफ, चाहे वो बॉटल हो चाहे गिलास हो, ऐसे जलवाष्प की बूंदें, मतलब आपको पानी की बूंदें दिखाई देती हैं। क्यों? क्योंकि वो पानी ठंडा था और आपके एनवायरनमेंट में क्या है, आपका जो गैस उसमें छोटी छोटी क्या है आपका मॉइस्चर है, तो वहाँ पे आकर के वो जमा होने लगता है, गैस बदलने लगता है द्रव में। सेम ये चीज आप देखते होगे कार में जब एसी चलता रहता है तो बाहर से कुछ ऐसा दिखता है, अंदर ऐसा दिख रहा है कि ऐसा लगता है एसी नहीं, अंदर मतलब कार फ्रिज चलवल रहा हो। उसका कारण भी क्या है आपका संघनन है। वर्षा का होना, उसका कारण भी क्या है आपका संघनन है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, मैंने टिक नहीं लगाया शायद, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी, संघनन, कंडेंसेशन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पूछ रहा है समतल सतह पर गिराया जाने वाला जल की बूंदें हमेशा गोल आकार क्यों धारण कर लेती हैं? ए गुरुत्वाकर्षण के कारण, बी वायुमंडलीय दाब के कारण, सी वायु में मौजूद भंवर धारा के कारण, डी अणुओं के द्वारा पृष्ठ तनाव के कारण। आपने देखा होगा कोई भी हम वाटर ड्रॉपलेट जब गिराते हैं, कोई बूंद गिरता है, तिकोन चौकोन स्क्वायर शेप में तो नहीं बनता वो, हमेशा वर्षा बूंद गोल रहता है। यहाँ तक कि आप टेबल में हल्का सा गिराओगे तो वो पहले ऐसे रहने का प्रयास करता है, ऐसे, बाद में भले ही फैल जाता है। मतलब जो वर्षा की बूंद है, पानी की बूंद है ये बोलना चाहिए, वो हमेशा गोल रहने का ही प्रयास क्यों करता है? उसका कारण है बेटा पृष्ठ तनाव के कारण, सरफेस टेंशन के कारण। ठीक है, पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन द्रवों का एक गुण होता है जिसमें जो द्रव होता है हमेशा अपने पृष्ठ का क्षेत्रफल कम से कम रखना चाहता है, जिसके चलते उसका पृष्ठ, उसका सतह हमेशा एक टेंशन की स्थिति में होता है, उसका सतह हमेशा एक तनाव की स्थिति में होता है। तो द्रव के पृष्ठ पर पाया जाने वाला यही तनाव पृष्ठ तनाव है, है ना। लिक्विड के सरफेस पर पाया जाने वाला यही टेंशन सरफेस टेंशन है। उसका टेंशन क्या है? उसका टेंशन है कि भाई मेरे को अपना सरफेस का जो एरिया है, अपने पृष्ठ का जो क्षेत्रफल है वो कम से कम रखना है। ठीक है, स्क्वायर बना लो, तिकोन बना लो, आयत बना लो, कुछ भी बना लो, सबसे कम क्षेत्रफल इसी कंडीशन में बनेगा जब वो गोलाकार अवस्था में रहेगा। तो अपने पृष्ठ का क्षेत्रफल कम से कम रखने के कारण द्रव जो है हमेशा गोल रहने का प्रयास करता है।
ठीक है, बाकी पृष्ठ तनाव वाले टॉपिक में हम इसको डिटेल से पढ़ते हैं। बस याद रखना, चाहे वर्षा की बूंद हो, पानी की बूंद हो, उसको छोटा मतलब वो गोलाकार रहने का जो कारण है वो है पृष्ठ तनाव। मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है, आप पीडीएफ डाउनलोड करके उसको बाद में डिटेल से पढ़ते रहिएगा। ठीक है, आगे अगला क्वेश्चन, किसने इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के विज्ञान की स्थापना की और उसका नाम दिया? A Michael Faraday, B James Clerk, C Hans Christian Oersted, D Andre Marie Ampere, है ना। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का सिद्धांत या उस विज्ञान की स्थापना किसके द्वारा की गई है? विद्युत चुंबकत्व जिसको आप बोल सकते हैं, वो किया गया है आंद्रे मेरी एम्पियर के द्वारा। एम्पियर वर्ड इन्हीं के नाम से जो है वो आपका आया है। ठीक है, तो याद रखिएगा कि विद्युत चुंबकत्व का नाम मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का नाम आंद्रे मेरी एम्पियर ने जो है वो आपका रखा है। इसमें कुछ मैंने और वैज्ञानिक के नाम रखे हैं, like Michael Faraday, James Clerk, इन्होंने क्या काम किया है वो भी जान लो। एक क्वेश्चन में चार पांच क्वेश्चन आप जान लो। ठीक है, माइकल फैराडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण, प्रतिचुंबकत्व और इलेक्ट्रोलिसिस की जो है वो आपका खोज की है। ठीक है, याद रहेगा। ठीक, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म विज्ञान की स्थापना करने वाले कौन है? आपके एम्पियर। फुल फॉर्म नाम याद रखोगे तो उनका नाम है आंद्रे मैरी एम्पियर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा एक अदिश राशि नहीं है? अदिश सदिश से एक क्वेश्चन बनेगा, जान लो फिक्स है, इसीलिए मैं हर आपका सीरीज में अदिश सदिश से एक प्रश्न रख रहा हूँ। ठीक है, तो अदिश राशि है नहीं है, सदिश राशि है नहीं है, पढ़ लेना क्वेश्चन को, उसको पहले हल कर लेना। हल करना मतलब देखो ये क्या पूछ रहा है, निम्न में से कौन सा एक अदिश राशि, इतना पढ़ के फट से अदिश पे टिक मत लगा देना। ये पूछ रहा है निम्न में से कौन सा अदिश राशि नहीं है। अदिश राशि नहीं है पूछ रहा है, मतलब ये पूछना चाहता है निम्न में से कौन सा सदिश है। वॉल्यूम, तापमान, समय, टॉर्क। ठीक है, तो इसमें से याद रखना जो टॉर्क होता है उसमें परिमाण भी दर्शाया जाता है और दिशा भी दर्शाया जाता है। जो आघूर्ण होता है उसमें परिमाण और दिशा दोनों होता है, तो ये एक सदिश राशि है, बाकी जो है वो आपका अदिश राशि होगा। सदिश और अदिश को याद रखने का तरीका जो है वो मैंने बताया हुआ है, फिर से आपको बता दूं कि सदिश राशि और अदिश राशि क्या होता है।
वे राशियाँ जिनको निरूपित करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है, उसको सदिश राशि कहते हैं। जिनको परिमाण केवल देना रहता है, दिशा बताना ज़रूरी नहीं है, वो सभी अदिश राशियाँ होती हैं। बहुत सारी सदिश राशि अदिश राशि हैं। कुछ को आप याद रख लो, आपको पता होना चाहिए कि प्रकृति में मूल भौतिक राशियों की संख्या सात है और उन सात भौतिक राशियों से बहुत सारी व्युत्पन्न राशियाँ बनी हैं, तो बहुत सारी राशियाँ हैं। तो सदिश और अदिश को याद रख लो। पहले बात करें सदिश, इसके लिए असंभवी वेबत्व करके आप कोड याद रख लेना। बहुत सारे कोड हैं, आप किसी भी कोड का प्रयोग कर सकते हैं, मैं इसका प्रयोग करता हूं, करवाता हूं। असंभवी बेवत्व करके याद रखोगे तो अ से आवेग, स से संवेग, भा से भार, वी से विस्थापन, वे से वेग, ब से बल और त्व से क्या आपका त्वरण। ये सदिश का कोड हो गया, ठीक है। उसके बाद अदिश के कोड के लिए याद रख लेना, उसका दाल एमएससी से आता है, है ना, उसका दाल मेस से आता है, मेस मतलब टिफिन सेंटर ऐसा मान लो, तो उसका दाल एमएससी से आता है। उ से ऊर्जा, स से समय, उसके बाद का से कार्य, दा से दाब, ल से लंबाई। M S C, M for mass, S for speed, C for current. Mass मतलब होता है द्रव्यमान, स्पीड मतलब होता है चाल, करंट मतलब होता है विद्युत। उसके बाद आता है आ से आयतन, ता से ताप, है कोई साइलेंट रखना, ठीक है। तो ये आप पीडीएफ डाउनलोड करके उसको आप और अच्छे से पढ़िएगा। आगे बढ़ता हूं मैं, अगला क्वेश्चन है, मनुष्यों के लिए ध्वनि की सब श्रव्य सीमा कितनी है? 20 हर्ट्ज से 200 किलो हर्ट्ज, 10 हर्ट्ज से 100 किलो हर्ट्ज, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, 10 हर्ट्ज से 10 किलो हर्ट्ज, ठीक है। किलो हर्ट्ज जुड़ा हुआ है मतलब आप उसको ऐसा मान सकते हो 10 हर्ट्ज से दस हजार, मतलब ये 10 हर्ट्ज से दस हजार हर्ट्ज, 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज। जनरली आप जैसे याद किए रहते हो ना, एज इट इज वैसा ऑप्शन में आता है तो आपसे बन जाता है, लेकिन थोड़ा सा घुमाते हैं तो आप हड़बड़ा जाते हो। इसका आंसर आएगा सी, है ना। इसको आप ऐसे बोल सकते हो कि मानव कर्ण की श्रव्य सीमा है 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज, या बोल सकते हो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, ठीक है। इसको भी मैं आई थिंक यूट्यूब पे डिटेल से पढ़ाया हुआ हूँ या पेड कोर्स में पढ़ाया हुआ हूँ, अभी मेरे को उतना ध्यान नहीं आ रहा है, बट मैंने इमेज वगैरह के माध्यम से जो है आपका डिटेल में बताया था, इस इमेज के माध्यम से कि जो ध्वनि तरंग की आवृत्ति होती है वो तीन प्रकार की होती है, श्रव्य तरंग ऑडिबल वेव्स, अवश्रव्य तरंग इंफ्रासोनिक वेव्स और पराश्रव्य तरंग अल्ट्रासोनिक वेव्स, ठीक है। श्रव्य तरंग या ऑडिबल वेव्स जो ह्यूमन होता है, मानव के लिए होता है, वो 20 से बीस हजार हर्ट्ज होता है।
इसी बीच की जो ध्वनि तरंग होती है उसको मानव कान के पर्दे अनुभव कर सकते हैं। इससे कम या अधिक आवृत्ति को हम अनुभव नहीं कर सकते। 20 हर्ट्ज से नीचे को भी हम अनुभव नहीं कर सकते हैं, 20,000 हर्ट्ज से ऊपर को भी हम अनुभव नहीं कर सकते हैं। 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति की ध्वनि तरंग को अवश्रव्य तरंग या इंफ्रासोनिक वेव्स कहेंगे। 20,000 हर्ट्ज से अधिक को पराश्रव्य तरंग या अल्ट्रासोनिक वेव्स कहेंगे। जो इंफ्रासोनिक वेव्स होती हैं उसका एग्जाम्पल है हार्ट बीट, भूकंप, ये सबको हाथी वगैरह जो होते हैं या वेल वगैरह जो होते हैं वो इनको सुन सकते हैं, ठीक है, बाकी मनुष्य नहीं सुन सकता। इसके अलावा बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर की जो तरंगे होती हैं उनको डॉल्फिन, चमगादड़, चिड़िया, कुत्ते, बिल्ली, ये सब उनको अनुभव कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो लिथोट्रिप्सी नामक एक, आ, मेडिकल टर्म है जिसमें किडनी की पथरी का इलाज जो है वो अल्ट्रासोनिक वेव्स के द्वारा जो है किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या पृथ्वी के वातावरण को बनाए रखने में या स्टेबल बनाए रखने में सहायता करता है? ए पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, बी अपनी धुरी पर पृथ्वी का घूमना, सी सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल, डी चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल। पृथ्वी के चारों ओर क्या है बेटा? पृथ्वी के चारों ओर उसका एक एटमॉस्फेयर है। पृथ्वी का एक क्या है आपका वायुमंडल है। अब वो वायुमंडल हमारे पृथ्वी के एक निश्चित दायरे में जो है वो आपका फैला हुआ है, जुड़ा हुआ है, उससे दूर नहीं जा रहा है। उसका कारण है पृथ्वी का ग्रेविटेशनल फोर्स, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल। तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के चलते ही हमारे इस अर्थ के चारों ओर एक वायुमंडल टिका हुआ है। हम भी जो टिके हुए हैं इस जमीन पर, आप भी जो टिके हुए हैं, बैठे हुए हैं, लेटे हुए हैं, जो भी आपका बेड जो है इस जमीन पर, आपका घर इस जमीन पर टिका हुआ है, ये वायुमंडल जो टिका हुआ है उसका कारण केवल और केवल क्या है? पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। एक सीधी रेखा में गति कर रही वस्तु के द्वारा लगाया जाने वाला बल खाली स्थान गुणा बल के बराबर होता है। ठीक है, फिजिक्स का जो है ये आपका प्रश्न है। सीधा सीधा इसमें जो है आपका फार्मूला पूछ रहा है, वो फार्मूला पहले मैं आपको बता देता हूं कि एक सीधी रेखा में गतिमान वस्तु द्वारा आरोपित जो आपका शक्ति होता है बराबर होता है बल गुणित वेग। तो इसके आधार पे हमारा उत्तर हो जाएगा वेग। ठीक है, तो वेग गुणित क्या हो जाएगा आपका बल। ठीक है, इजी है। अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं। बारहवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन ध्वनि तरंगों की एक विशेषता नहीं है? उत्तर देना सभी लोग इसका। ए वेग, बी प्रकृति, सी तरंग दैर्घ्य, डी आयाम। है ना, ध्वनि तरंग या तरंग पढ़ने के दौरान ये सारी चीजें अपन पढ़ते हैं।
एक ध्वनि के बारे में हम क्या क्या चीज पढ़ते हैं? उसके वेवलेंथ के बारे में पढ़ते हैं, उसकी स्पीड के बारे में पढ़ते हैं, उसके आयाम के बारे में पढ़ते हैं पढ़ते हैं, ठीक है। लेकिन ध्वनि की प्रकृति वगैरह के बारे में नहीं पढ़ते। ये ध्वनि तरंगों की कोई विशेषता नहीं है, मतलब ये राइट आंसर है, ये बोलना चाह रहा हूं मैं। एक्चुअल में आप याद रखना बेटा कि जब भी हम ध्वनि तरंगों का अध्ययन करते हैं उनको पांच विशेषताओं के द्वारा वर्णित किया जाता है ध्वनि तरंगों को। कौन कौन सी पांच विशेषताएं होती हैं? एक तो हम देखते हैं ध्वनि तरंग का वेब लेंथ, मतलब वो कितनी दूरी तय कर रहा है, अर्थात उसका तरंग दैर्घ्य, ठीक है। दूसरा हम उसका आयाम देखते हैं, है ना। तीसरा हम उसका टाइम पीरियड देखते हैं, अर्थात उसकी समय अवधि। चौथा हम उसकी फ्रीक्वेंसी देखते हैं, अर्थात आवृत्ति। और पांचवा हम उसकी वेलोसिटी देखते हैं, अर्थात आपका वेग, ठीक है। तो ये पांच विशेषताओं का अध्ययन किया जाता है, तरंग दैर्घ्य, आयाम, समय, आवृत्ति और आपका वेग। प्रकृति जैसा कुछ चीज हम अध्ययन नहीं करते हैं, इसीलिए इसमें जो आपका उत्तर लिया जाएगा वो होगा बी, प्रकृति। बारह का सही आंसर जाएगा बी। तेरहवां नंबर का क्वेश्चन मैं आपके सामने रखता हूं, प्रकाश के वर्ण क्रम की व्याख्या सबसे पहले किसने की थी? नील बोर ने, आइजैक न्यूटन ने, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने, गैलीलियो गैलीली ने, है ना। प्रकाश का वर्ण क्रम मतलब क्या होता है? आपने एक प्रयोग दसवीं क्लास में किया होगा, जब एक श्वेत प्रकाश को प्रिज्म से गुजारा जाता है तो वह सात रंगों में क्या हो जाता है? विभक्त हो जाता है, जिसको विबग्योर कहते हैं ना, बैजानी हपिनाला, है ना। तो ये वर्ण विक्षेपण या प्रकाश का वर्ण क्रम कहा जाता है। प्राकृतिक रूप से यह घटना इंद्रधनुष जब बनता है तब होता है। तो वर्णक्रम की व्याख्या तो बहुत सारे वैज्ञानिकों ने की है, बहुत सारे भौतिक वैज्ञानिकों ने की है, लेकिन वर्णक्रम की सबसे पहले व्याख्या किसने की है? तो आइजैक न्यूटन के द्वारा सबसे पहले व्याख्या किया गया है। इस फैक्ट को आप याद रखिएगा। आइजैक न्यूटन वो आपके बोलना चाहिए फिजिसिस्ट हैं जिन्होंने सबसे पहले प्रकाश के वर्णक्रम की व्याख्या की। आइजैक न्यूटन ने पाया कि जब सफेद प्रकाश को अलग-अलग प्रकाश, मतलब जब सफेद प्रकाश को हम अलग-अलग स्पेक्ट्रम में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं और उसको फिर से श्वेत प्रकाश में अपन मर्ज कर सकते हैं, इकट्ठा कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन बेटा 14, इलेक्ट्रॉन की खोज वर्ष अठारह में खाली स्थान के द्वारा की गई है। ए Edison, B Nikola Tesla, C J J Thomson, D Isaac Newton. मेरे को पता है ये क्वेश्चन इजी है, आप सभी को वो ईंट पर नाचे, ईंट पर नाचे वाला कोट पता है, लेकिन इस क्वेश्चन को दोबारा या तिबारा अगले सेशन में भी दूँगा। उसका कारण है कि आप इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या नाभिक, इसकी खोज किसने की, उस व्यक्ति, उस साइंटिस्ट का नाम के साथ साथ उस ईयर को भी याद रखो। तो इलेक्ट्रॉन की खोज कब हुई है, यहाँ पे ईयर मेंशन है, कभी-कभी क्वेश्चन से भी आप सीखो। अठारह में खोजा। किसने खोजा है? ईंट, ईंट वर्ड से ट वर्ड से क्या आपका जे जे थॉम्सन। तो इलेक्ट्रॉन की खोज अठारह में जे जे थॉम्सन के द्वारा की गई है। इसके अलावा जो आइजैक न्यूटन है, निकोला टेस्ला है या थॉमस अल्वा एडिसन है, जिनको मैंने यहाँ पे ऑप्शन में रखा हुआ है, इन्होंने क्या-क्या खोजा है। टी एडिसन मतलब थॉमस अल्वा एडिसन, उसको भी आप देख लो, ठीक है। देखो इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता J J Thomson, Thomas Alva Edison, कई बार क्वेश्चन पूछा है, बिजली के बल्ब का आविष्कार जो वर्तमान में प्रचलन से बाहर हो गया है, सौ वाट का बल्ब जो आता था, तो बिजली के बल्ब का जो आविष्कार करता है वो है थॉमस अल्वा एडिसन। उसके बाद न्यूटन साहब को तो जानते हो, न्यूटन साहब का तो एक मैंने आपको बता दिया कि आ, इनके द्वारा जो है आपका आ, प्रकाश की स्पेक्ट्रम की सबसे पहले व्याख्या की गई थी। उसके बाद न्यूटन साहब जाने जाते हैं अपना गुरुत्वाकर्षण के नियम के लिए, उनके सर के ऊपर एप्पल आके गिरा था। उसके बाद न्यूटन जाने जाते हैं अपने गति के तीन नियम के लिए, है ना, गति के तीन नियम किसने दिए हैं, न्यूटन ने। उसके बाद निकोला टेस्ला, निकोला टेस्ला को आधुनिक अल्टरनेटिंग करंट, एसी जो बिजली होता है जिसको हम अल्टरनेट करंट कहते हैं, उसके डिजाइन में उन्होंने एक विशेष योगदान दिया है, इनके लिए निकोला टेस्ला को जाना जाता है, ठीक है। तो बहुत सारे एक क्वेश्चन में बहुत सारे प्रश्न आपके बनते हुए जा रहे हैं, जैसा कि हम हमेशा करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न में से किस तत्व या रासायनिक यौगिक का घनत्व डेंसिटी सबसे ज्यादा होता है? ए पारा मतलब मर्क्यूरी, बी ऑस्मियम, सी जस्ता मतलब जिंक, डी निकल। ठीक है, एक पढ़ते होगे ना, प्रकृति का सबसे भारी तत्व किसे कहा जाता है? सबसे भारी तत्व कहलाता है बेटा आपका ऑस्मियम। ऑस्मियम का घनत्व सबसे ज्यादा होता है। ऑस्मियम में जनरली एक जो ऑस्मियम होता है उसमें छिहत्तर प्रोटॉन, 114 न्यूट्रॉन और छिहत्तर इलेक्ट्रॉन होते हैं। और पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व में सबसे भारी तत्व, सबसे ज्यादा घनत्व वाला तत्व कहलाएगा क्या आपका ऑस्मियम। याद रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इजी क्वेश्चन है। नीला लिटमस पेपर अम्लीय विलयन के संपर्क में आने पर क्या हो जाता है? बताने की जरूरत है क्या? भाई नीला लिटमस पेपर क्या हो जाता है? लाल हो जाता है। लिटमस पेपर टेस्ट एसिड और बेस की पहचान करने के लिए, अम्ल और क्षार की पहचान करने के लिए किया जाता है। अम्ल की प्रकृति क्या होती है? अम्ल की प्रकृति ये होती है कि अम्ल जो है वो नीला लिटमस पेपर को लाल कर देता है। क्षार की प्रकृति जो है जस्ट अलग होती है। क्षार जो होता है वो लाल लिटमस पेपर को क्या कर देता है? नीला कर देता है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। और आपको पता है इसको याद रखने का सबसे जो आसान कोड है, सभी लोग जानते हैं, वो होता है अनिल। अ से अम्ल, नी से नीला, ल से लाल। अम्ल नीले को लाल करता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा तांबा खनिज है? प्रकृति में कुछ तत्व ऐसे हैं बेटा जो मुक्त अवस्था में, स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं, लाइक सोना, चांदी, तांबा। ये जो तीन है सबसे ज्यादा यूज होते हैं, इसीलिए मैं इन तीन का नाम लिया फिलहाल। बट ऐसा नहीं है कि कॉपर और गोल्ड और सिल्वर हमेशा प्रकृति में मुक्त अवस्था में मिलते हैं। प्रकृति में मुक्त अवस्था में मिलने के अलावा आपने देखा होगा, अगर क्वेश्चन आप सॉल्व करते होंगे तो तांबे का अयस्क भी देखने को मिलता है, चांदी का अयस्क भी देखने को मिलता है, सोने का अयस्क भी देखने को मिलता है। जनरली ये मुक्त अवस्था में या स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं, लेकिन इनके अपने खनिज भी होते हैं, इनके अपने अयस्क भी होते हैं। तांबे का तो कई प्रकार का अयस्क है, तांबे का तो कई प्रकार का खनिज है, है ना। कुछ विशेष को आप जानते होंगे, लाइक क्यूपराइट वगैरह को आप जानते होंगे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे वो ऑप्शन में है ही नहीं। पूछ रहा है निम्न में से कौन सा तांबा खनिज है? A azurite, B bauxite, C halite, D hematite. अब इसमें से ये दोनों तो आप इलिमिनेट कर दोगे, आपको पता है हेमेटाइट तो लोहे का अयस्क है, बॉक्साइट तो एल्यूमिनियम का अयस्क है, इन दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है एजुराइट। ये नीले कलर का थोड़ा सा अयस्क टाइप का होता है, मैं आपको फोटो दिखा देता हूँ, है ना। देखो कॉपर के बहुत सारे मतलब खनिज होते हैं, तांबा के बहुत सारे खनिज होते हैं, like azurite, malachite, chalcocite, acanthite, chalcopyrite, bonite, है ना। उसी में एक होता है एजुराइट, जो थोड़ा सा नरम और गहरे नीले रंग का तांबा खनिज होता है, ठीक है, क्लियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसकी एक शक्तिशाली फलीय गंध होती है? फ्रूट फ्रेग्रेंस, मीठी खुशबू किसकी होती है? मिथाइल क्लोराइड, मेथेनोइक अम्ल, मेथेनॉल, एथिल एसीटेट।
तो फलीय ग्रहण जो है या मीठी खुशबू होती है किसका? आपका एथिल एसीटेट का, ठीक है। तो एथिल एसीटेट का स्ट्रक्चर तो नहीं पूछेगा। एथिल एसीटेट का उपयोग जो है चाय हो गया, आपका गोंद हो गया, नेल पॉलिश रिमूवर हो गया, कॉफी हो गया, इन सभी में किया जाता है। इसकी एक मजबूत जो है मतलब बोलना चाहिए अच्छा फ्रेग्रेंस होता है इसका, मीठी खुशबू होती है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने अष्टक सिद्धांत दिया? ये आई थिंक ये क्वेश्चन जो है रिपीट हो गया है, तो इसका आंसर आप सभी को पता चल गया है कि न्यूलैंड के द्वारा जो है वो आपका अष्टक सिद्धांत दिया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कौन सा रासायनिक नियम कहता है कि सॉफ्ट ड्रिंक और सोडा की बोतलों को उच्च दाब में बंद किया जाता है ताकि CO2 की घुलनशीलता में वृद्धि हो? आपने सॉफ्ट ड्रिंक देखा होगा ना, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, वो एकदम कंप्रेस करके दबाव के साथ बंद किए जाते हैं, ठीक है, क्योंकि सॉफ्ट ड्रिंक कोल्ड ड्रिंक में क्या रहता है, CO2 रहता है, ठीक है। तो ये नियम ताकि इस, इसलिए उसको दबाव के साथ बंद रखा जाता है ताकि CO2 की घुलनशीलता में वृद्धि हो। ये किसने दिया है? रोलेट ने दिया है, हेनरी ने दिया है, ओम ने दिया है, डॉल्टन ने दिया है। तो ये जो नियम है ये हेनरी का लॉ है, हेनरी का नियम है। हेनरीज लॉ क्या कहता है कि वो उन्होंने एक अनुप्रयोग किया कि गैस में, चूंकि द्रव में गैस की विलेयता तब बढ़ाई जा सकती है जब उसको दबाव के साथ कंप्रेस करके जो है आपका बंद रखा जाए, ठीक है। सोडा पीते हो ना, सोडा ठेला लगता है, उसमें भी तो कंप्रेस करके ही आपको सोडा वाटर दिया जाता है ताकि उसमें बुलबुले झाग CO2 घुला रहे। अगला क्वेश्चन, हेनरी के लॉ का प्रयोग करते हैं आप, पूछना ठेले वाले जा करके हेनरी लॉ यूज करते हो क्या करके, वो बोलेगा बीस रुपए दे और पी के जा, ठीक है। इक्कीसवां क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कौन एक इंसुलेटर नहीं है? A ebonite, B glass, C dry paper, D पारा, है ना। इंसुलेटर मतलब समझते हो, कुचालक पूछ रहा है आपको, निम्न में से कौन सा कुचालक नहीं है, ठीक है। मतलब कुचालक, अब देखो तोड़ना हमेशा क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, क्वेश्चन को तोड़ना। निम्न में से कौन सा कुचालक नहीं है, मतलब वो आपसे क्या पूछ रहा है, निम्न में से कौन सा सुचालक है। इबोनाइट, ग्लास, ड्राई पेपर, ये सब कुचालक है। पारा आपको पता है लिक्विड मेटल होता है, द्रव धातु होता है, और धातु का गुण क्या होता है, धातु कैसे होते हैं, सुचालक होते हैं, वो इंसुलेटर नहीं होते भाई, ठीक है, कुचालक नहीं होते। तो आंसर हो जाएगा क्या आपका, पारा, ठीक है। एकमात्र द्रव धातु क्या है, पारा, और एकमात्र द्रव अधातु, कमेंट करिए बताइए, द्रव अधातु एकमात्र है शायद, या फिर फेमस है जो भी।
तो द्रव धातु में फेमस है आपका पारा, द्रव अधातु में फेमस है ब्रोमीन, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, सेब में, एप्पल में निम्न में से कौन सा एसिड अम्ल पाया जाता है? A malic acid, B nitric acid, C formic acid, D sulphuric acid. है ना, चींटी, बर्रा का डंक वगैरह में क्या होता है? फार्मिक एसिड होता है। पिछले क्लास में हमने ये लिया था। हर चैप्टर से मैं आपको क्वेश्चन यहाँ पे रखूंगा हर सीरीज में। सेब में कौन सा अम्ल मिलता है भाई? ठीक है, सेब में मैलिक अम्ल मिलता है। जनरली देखो फल जो पकने से पहले थोड़ा सा खट्टापन आता है ना सेब में, है ना, एकदम पक भी जाता है तब भी कुछ ही सेब रहते हैं जो एकदम मीठे होते हैं, हल्का खट्टापन आता है। लेकिन ये खट्टापन थोड़ा अलग है, सेब का खट्टापन, अंगूर का खट्टापन थोड़ा अलग रहता है, इमली का खट्टापन थोड़ा अलग है। इमली में तो टार्टरिक एसिड जो है वो आपका पाया जाता है, लेकिन सेब में पाया जाता है आपका मैलिक एसिड, याद रखिएगा, ठीक है। तो सेब हो गया, नाशपाती हो गया, उसका जो हल्का खट्टापन है उसका रीजन है उसमें पाया जाने वाला मैलिक एसिड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, खाली स्थान मीथेन गैस को अलग करने वाले पहले व्यक्ति थे। मतलब मीथेन गैस को अलग करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? उन्होंने पता लगाया कि मीथेन, मीथेन को हवा के साथ मिलाया जा सकता है और बिजली की चिंगारी द्वारा विस्फोट किया जा सकता है। आपके ऑप्शन है Alessandro Volta, William Thomson, Louis Pasteur, William Crookes. ठीक है, किसने यह पता लगाया कि मीथेन गैस को हम सेपरेट करके उसको एक ईंधन के रूप में प्रयोग कर सकते हैं? सरल भाषा में ये पूछ रहा है, तो उसका श्रेय जाता है एलेसेंड्रो वोल्टा को। एलेसेंड्रो वोल्टा वो पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने आपका हवा के साथ मिश्रित किए गए इथेन गैस को इलेक्ट्रिक स्पार्क के द्वारा विस्फोट किया था, जलाया था, और एक प्रकार का यह फ्यूल के रूप में इसका दहन इंजन में हम प्रयोग कर सकते हैं। तो याद रखिएगा एलेसेंड्रो वोल्टा को। अगला क्वेश्चन बेटा 24, वाष्पीकरण और संघनन की संयुक्त प्रक्रिया को क्या कहते हैं? वेपराइजेशन और कंडेंसेशन का ज्वाइंट जो प्रोसेस होगा उसको क्या कहा जाएगा? ए ऊर्ध्वपातन, बी वर्णलेखन, सी आसवन, डी क्रिस्टलीकरण। जब एक साथ वाष्पीकरण हो और संघनन हो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? उस प्रक्रिया को डिस्टिलाइजेशन या आसवन कहा जाता है। क्या कह रहा है बेटा कि देखो ऐसे गर्म जब करेंगे द्रव को, गर्म करेंगे तो ये द्रव गैस में बदलेगा, मतलब यहाँ पे पहला जो घटना हुआ वो क्या हुआ? वाष्पीकरण हुआ। उसके बाद इसको, इस वाष्प को हम इस ठंडे आ, बोलना चाहिए, जब परख नली से गुजारेंगे, तापमान उसका कम करेंगे, तो ये गैस फिर से किसमें बदलेगा, द्रव में, और यहाँ पे आकर के एकत्रित होने लगेगा। इसी डिस्टिलाइजेशन प्रोसेस से ही तो डिस्टिल वाटर बनाते हैं ना, जो मेडिकल फील्ड में यूज होता है, आसवित जल, आसुत जल, इसी से दारू बनता है, इसी प्रक्रिया से क्या बनता है आपका, शराब का निर्माण किया जाता है। तो देखो वाष्पीकरण और उसको फिर से द्रव जब वो बना, जब गैस द्रव जब द्रव बनता है तो वो घटना क्या कहलाती है, संघनन। तो जब वाष्पीकरण और संघनन दोनों साथ में होता है तो वो प्रक्रिया क्या कहलाती है, आसवन कहलाता है, इसीलिए आसवन राइट आंसर गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से कौन सी गैस कोयला खदानों में विस्फोट का कारण बनती है? A CO two, B nitrogen, C butane, D methane. कोयला खदानों में विस्फोट का मेन कारण है मीथेन गैस। कोयला खदानों से कौन सी गैस निकलती है? मीथेन गैस निकलती है। हल्का चिंगारी वगैरह इसके चलते, स्पार्क वगैरह के चलते वहां पे कई बार विस्फोट हो जाता है। विश्व के कई देशों में इस प्रकार की घटनाएं पूर्व में घटित हो चुकी हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए <clears throat> फिर से मैं वैज्ञानिक नाम लेकर के आ गया। मेगा पटरे, मेगा पटेरा नोवेंगली, हो सकता है मैं गलत प्रोनाउंसिएट कर रहा हूं, मेगाप्टेरा ऐसा है वो, मेगा पटेरा नहीं है, मेगाप्टेरा नोवेंगली किसका साइंटिफिक नेम है? अ, ये अच्छा साइंटिफिक नेम दिया हुआ है मेगाप्टेरा नोवेंगली, ये किसका नाम है पूछ रहा है। अफ्रीकी जंगली बिल्ली का, भंवरे का, वृक्ष मेंढक का, कुबड़ वाली वेल का। कुबड़ वाली वेल क्या होती है सर? अगर आप National Geographic Channel, Animal Planet, Discovery TV वगैरह देखे होगे तो आपने उसमें वेल के बहुत सारे टाइप्स प्रजाति देखे होंगे, जैसे ब्लू वेल देखा होगा आपने, आ, आ, एलुगा, बेलुगा वेल देखा होगा, शार्क वेल आपने देखा होगा। एक होता है hump back whale. Hump back मतलब जिसका जो बैक है वो उभरा हुआ रहता है, जैसे बैल वगैरह का कुबड़ होता है, वैसे शुद्ध हिंदी में कुबड़ वाली वेल बोल दिया है, और यही राइट आंसर है। मेगाप्टेरा नोवेंगली हम्प बैक जो वेल होता है उसी का साइंटिफिक नाम होता है, ये होता है आपका हम्प बैक वेल। इसके अलावा जो बाकी ऑप्शन में मैंने दिया हुआ है सबका उत्तर दे दे रहा हूँ। भंवरे को बाम्बू बोलते हैं, बाबू करके याद रखो, भंवरा बाबू, ठीक है। भंवरे का साइंटिफिक नेम बाम्बू। वृक्ष मेंढक, जो वृक्षों पर पाया जाने वाला चिपचिपा टाइप का मेंढक होता है ना, उस मेंढक का साइंटिफिक नाम हाइला है, हाइला, ठीक है। जंगली बिल्ली का वैज्ञानिक नाम है फेलिस लिबिका। इसका नाम बड़ा अच्छा है, किसी हॉलीवुड के मॉडल या एक्ट्रेस टाइप का नाम लग रहा है, ठीक है, फेलिस लिबिका, ठीक।
तो हम्प बैक वेल को क्या कहते हैं? मेगाप्टेरा नोवेंगलिया। बाम्बू भंवरे को कहेंगे। और क्या बताया मैंने? अफ्रीकी बिल्ली जो है वृक्ष मेंढक, उसका जो है आप याद रखिएगा हाइला। और जो जंगली बिल्ली होती है उसका नाम है फेलिस लिबिका। अगला क्वेश्चन, पोषण से स्वपोषी रूप के लिए आवश्यक होता है, पोषण के स्वपोषी रूप के लिए। अब अलग-अलग प्रकार के आ, बोलना चाहिए कि पोषण के आधार पे हम वर्गीकृत करते हैं जंतुओं को। स्वपोषी होते हैं, परपोषी होते हैं, मृतोपजीवी होते हैं, ऐसा बहुत सारे नहीं होते। तो उसमें स्वपोषी का गुण क्या होता है? उसमें होना चाहिए क्लोरोफिल और ऑक्सीजन, मीथेन होना चाहिए या कार्बन मोनोऑक्साइड और पानी, कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और क्लोरोफिल और सूर्य का प्रकाश। दिख रहा है, आंसर जाएगा डी। भाई स्वपोषी कौन होगा? जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा। फोटोसिंथेसिस करने के लिए सूर्य का प्रकाश भी चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए, ऑक्सीजन भी चाहिए और पानी भी चाहिए। ऑक्सीजन नहीं चाहिए, सॉरी <laughs> ऑक्सीजन तो निकलता है, फ्लो फ्लो में मैं बोल गया। ये तीन चीजें चाहिए। क्या चाहिए? प्रकाश चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए और पानी चाहिए। इसके अलावा भी कुछ और चाहिए होता है, लेकिन ये तीन एसेंशियल चीजें हैं, ठीक है, जो बाहर से ली जाती हैं। प्रकाश बाहर से लिया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर से लिया जाता है, पानी बाहर से, मतलब जड़ के माध्यम से ले रहे हैं, मतलब बाहर से ले रहे हैं। इनके पास क्या होना चाहिए? इनके पास भाई क्लोरोप्लास्ट होना चाहिए ना, क्योंकि फोटोसिंथेसिस तो क्लोरोप्लास्ट में ही होगा, हरित लवक में ही होगा, ठीक है। ये स्वपोषी का गुण है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, 28 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन पौधे की जड़ प्रणाली के मुख्य कार्यों में शामिल नहीं है? मतलब पौधों की जड़ का इनमें से कौन सा कार्य नहीं होता, ये बोल रहा है। ए, पौधों के हिस्सों को भोजन की आपूर्ति करना, बी, पौधे के हिस्सों को उचित लंगर प्रदान करना, मतलब सहारा प्रदान करना, मिट्टी से पानी का अवशोषण करना, डी, मिट्टी से खनिज का अवशोषण करना। बताइए 28 का आंसर तो चलो सभी लोग दो इसका आंसर। इसको देख के ऐसा लग रहा होगा आपको कि सर सारे ऑप्शन तो सही हैं, इसमें एक और ई रहना चाहिए था उपरोक्त सभी, बट ऐसा नहीं है बेटा। मैंने याद कीजिए पिछले क्लास में जाइलम और फ्लोएम के बारे में बताया था, दोनों क्लास में मैं बताते हुए आ रहा हूँ, फिर से बताऊंगा। इसका जो आंसर रह जाएगा ना वो ए जाएगा, ये पौधे का जड़ का काम नहीं है, पौधे के हिस्सों को भोजन की आपूर्ति करना। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, मैं आपको समझाता हूं। देखो, जो एक जड़ होता है ना, एक जड़ का कार्य क्या है? पौधे को सहारा प्रदान करेगा भाई, वो तो पकड़ के रखता है। मिट्टी से पानी का अवशोषण करेगा, अभी हम देखे थे ना भाई, अभी चित्र बताया था, मिट्टी से पानी का अवशोषण कर रहा है कौन? आपका जड़, ये भी उसका कार्य है। मिट्टी से मिनरल्स का अवशोषण करता है, बिल्कुल जड़ का तो मेन काम वही है, जल और खनिज, वाटर एंड मिनरल्स का अवशोषण करना। जड़ का ये काम नहीं है पौधे के बाकी हिस्सों को भोजन क्या, जड़ भोजन थोड़ी बनाता है। जो पौधा होता है आप देख लो, पौधे में भोजन तो पत्तियों में बनता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पत्तियों में हो रही है, ठीक है। तो पत्तियों में जो भोजन बनता है, लीफ में जो भोजन बनता है, वो फ्लोएम के माध्यम से, फ्लोएम के माध्यम से पौधे के अलग-अलग भागों में पहुंचता है। तो लीफ में भोजन बनता है और पत्तियों से पौधे के अलग-अलग भागों में फ्लोएम उसको पहुंचाता है। जड़, जड़ का काम है पानी अवशोषित करना और मिनरल्स, खनिज लवण अवशोषित करना, और जाइलम के माध्यम से, ज से जड़, ज से जाइलम, और जाइलम के माध्यम से जड़ से बाकी भागों में, पौधे के बाकी भागों में उस पानी को और खनिज लवण को पहुंचाना। तो जड़ का भोजन पहुंचाने या भोजन बनाने से लेना देना नहीं है, ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। इसीलिए आंसर जाएगा आपका ए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ रहा हूं बेटा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्न में से कौन मलेरिया का वाहक है? ए एडीज मच्छर, बी एनोफिलीज मच्छर, सी बड़मक्खी, डी पिस्सू। अब आप सोच रहे होंगे क्या इतना इजी क्वेश्चन दिए हैं सर। इजी क्वेश्चन मैं इसलिए दे दिया हूं क्योंकि कई लोग मादा एनाफिलीज मच्छर का नाम जानते हैं कि मादा एनाफिलीज मच्छर के चलते मलेरिया होता है। मादा एनाफिलीज मच्छर के चलते मलेरिया होता है, लेकिन ये इसका कारक नहीं होता, ये केवल इसका वाहक होता है। मलेरिया रोग का कारक, पढ़ना कारक लिखा है या वाहक लिखा है? कारक एक प्रोटोजोआ है, कोई मच्छर नहीं है। प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम, इस प्रोटोजोआ के चलते मलेरिया डिसीज होता है। अब इसमें जो ये मच्छर होता है ना, ये वाहक की भूमिका निभाता है। मेरे को मान लो मलेरिया है, मेरे को उसने काटा, मेरे ब्लड में मान लो प्लाज्मोडियम या प्लाज्मोडियम वेबर है, वो उस मादा एनाफिलिस के ब्लड में या उसके शरीर में चला गया, दूसरे को जाके काटेगा, फैलेगा, ठीक है। तो वो एक से दूसरे में फैला रहा है, मतलब एक से दूसरे में उसका ट्रांसफर कर रहा है, तो ये मच्छर उसका वाहक है। किसके चलते वो जो होगा, जिसके चलते वो रोग होगा, वो उसका कारक कहलाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने डिटेल में बता दिया है।
कि इस प्लाज्मोडियम के चलते होगा, उसको फैलाता है ये मादा एनाफिलीज मच्छर। ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन, एक तितली के रूपांतरण का तीसरा चरण निम्न में से कौन है? बटरफ्लाई का लाइफ साइकिल। ए अंडा, बी प्यूपा, सी वयस्क, डी लार्वा, है ना। <clears throat> कई लोग देखे होंगे इसको टीवी वगैरह में कि जो तितली होता है ना बेटा, तितली सबसे पहले तो आपका एग रहता है, अंडा। इस अंडा से लार्वा निकलता है, तो ये पहला स्टेज हो गया अंडा। दूसरा स्टेज हो गया लार्वा, लार्वा भी बोलोगे उसको तब भी सही है, कैटरपिलर भी उसको बोला जाता है। ये लार्वा क्या करता है, अपने चारों तरफ ऐसा एक कोकून बना लेता है, है ना। रेशम का कीड़ा भी इसी प्रकार का काम करता है, ठीक है, तितली की ही बात नहीं है। तो ये जो कोकून बनाता है इसी को प्यूपा कहा जाता है। ये तीसरा स्टेज है। तो तीसरा स्टेज क्या हो गया, प्यूपा। उसी के भीतर वो बड़ा होता है, परिपक्व होता है, फिर उसको फाड़ता है उस कोकून को और बाहर निकलता है एडल्ट या वयस्क, ठीक है। तो जब रेशम कीट पालन होता है ना, तो रेशम कीट पालन में चौथी अवस्था आने नहीं दिया जाता। रेशम कीट कालन पालन में अंडा, अंडा से लार्वा बना, लार्वा से प्यूपा बना। ये प्यूपा में जो आपका उसने रेशम का जो धागा बुना है उसी को खौलते पानी में डाल देते हैं, अंदर का वो प्यूपा जो है मर जाता है और वहां से फिर रेशम का धागा निकाला जाता है। अगर उसको प्यूपा फाड़ दिया फिर उसके बाद वो कोकून काम का नहीं रहता, वो रेशम काम का नहीं रहता, ठीक है। तो चार चरण होते हैं बटरफ्लाई के आपके लाइफ साइकिल में, एग, एग के बाद लार्वा, लार्वा के बाद प्यूपा, प्यूपा के बाद एडल्ट, ठीक है। तो कितने चरण होते हैं? चार चरण। कौन से चरण को पूछा गया है? तीसरा। तो एग पहला, फिर लार्वा, तीसरा क्या? प्यूपा। आंसर आएगा इसका बी। अगला क्वेश्चन चलिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। खाली स्थान कोशिकाओं में सबसे प्रचुर मात्रा में अणु होते हैं जो कोशिका द्रव्यमान का सत्तर परसेंट या उससे भी अधिक होता है। A nucleic acid, B lipid, C protein, D पानी। क्या पूछ रहा है? जो हमारा सेल होता है ना, उस सेल का अधिकांश भाग किससे बना होता है, ये पूछ रहा है क्वेश्चन। न्यूक्लिक एसिड से बना होता है, लिपिड से बना होता है, प्रोटीन से बना होता है, पानी से बना होता है। आंसर दीजिए इसका, ठीक है। तो मैं पढ़ाया हूं इसको कि कोशिका का जो अधिकांश भाग है बेटा वो किससे बना होता है? वाटर से बना होता है, पानी से बना होता है। भले ही एक सेल में बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं, एक कोशिका में बहुत सारे कोशिकांग पाए जाते हैं, केंद्रक है, केंद्रिका है, कोशिका झिल्ली है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, माइटोकॉन्ड्रिया है, गोल्जी बॉडी है, लाइसोसोम है, राइबोसोम है, लेकिन जो ये सभी जिसमें तैरते रहते हैं वो क्या कहलाता है?
ठीक है, वो कहलाता है कोशिका द्रव्य या साइटोप्लाज्म। और वो कोशिका द्रव्य या साइटोप्लाज्म में क्या है एक्चुअल में? पानी तो है। तो कोशिका का अधिकांश हिस्सा किससे बना होता है? पानी से बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्तर परसेंट कम से कम पानी, उससे अधिक भी हो सकता है। घ्राण संबंधी प्रापक हमारे खाली स्थान में मौजूद होते हैं, ठीक है। ए नाक, बी जीभ, सी कान, डी नेत्र। घ्राण पिंड पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? तो नोज में पाया जाता है, नाक में पाया जाता है। फ्रेग्रेंस रिसेप्टर होते हैं, ये सूंघने का काम करते हैं। तो जो घ्राणग्राही होते हैं हमारे नाक में स्थित होते हैं, ये जो भी आ, किसी अलग-अलग पदार्थ के जो आपके सुगंध है वायु में कण के रूप में मिलते हैं, फिर हम उसको सूंघ पाते हैं। तो घ्राण संबंधित है किससे? नाक से। निम्न में से कौन हृदय का एक कपाट नहीं है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम है ना, या ब्लड वेस्कुलर वेस्कुलर सिस्टम, रक्त परिसंचरण तंत्र से बना ये क्वेश्चन है। <clears throat> देखो, एक हार्ट में बहुत सारे कपाट होते हैं, तो इसमें से कौन सा कपाट नहीं है? माइट्रल कपाट मतलब माइट्रल, महाधमनी, ठीक है, माइट्रल वॉल्व, महाधमनी मतलब एरोटा, त्रिकपर्दी, ठीक है, <clears throat> इसको त्रिवलनी भी कहते हैं और इसको इंग्लिश में ट्राइकस्पिड भी बोलेंगे, और एक है सेप्टम, ठीक है। तो देखो बेटा, ये माइट्रल एक वॉल्व है, सही है। महाधमनी मतलब एक एरोटा वॉल्व है, ये भी सही है। ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वॉल्व तो होते हैं, ये भी सही है। सेप्टम ये वॉल्व नहीं है। सेप्टम एक्चुअल में होता क्या है कि जो ऐसा हार्ट होता है ना बेटा हमारा, ये जो हार्ट होता है ना, ठीक है, ये दोनों हिस्सों को जो भाग बीचों बीच अलग करता है ना, यही सेप्टम है एक्चुअल में। हार्ट के, हालाँकि हार्ट में चार चेम्बर होते हैं, इधर एक आलिंद, इधर एक निलय, इधर एक आलिंद, इधर इधर एक निलय, लेकिन लेफ्ट राइट को जो अलग करता है वही क्या कहलाता है? सेप्टम कहलाता है। सेप्टम कोई वॉल्व नहीं है। साथ ही साथ ये सेप्टम, इसका यूज नाक के लिए भी यूज करते हैं। दोनों नाक को जो बीच में जो पृथक करता है वो भी सेप्टम कहलाता है, ठीक है। मैं एक बार आपको हार्ट दिखा भी दे रहा हूँ, मैंने पढ़ाया हुआ है डिटेल से हार्ट को। हार्ट में देखो बहुत सारे वॉल्व होते हैं, जैसे कि मैं आपको कुछ वॉल्व यहाँ पे बता रहा हूँ आपको। इधर देखो पल्मोनिक वॉल्व होता है, इधर माइट्रल वॉल्व होता है, दिया हुआ है आपके ऑप्शन में माइट्रल वॉल्व है एक तो, ठीक है। ये ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है, इधर बाइकस्पिड वॉल्व होता है या एरोटिक वॉल्व होता है, ठीक है। लेकिन ये बीच में जो होता है ना, जो दोनों भाग को अलग कर रहा है, ये सेप्टम है। सेप्टम कोई वॉल्व नहीं है। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है पीडीएफ में, आप अच्छे से पढ़िएगा डाउनलोड करके। The septum is a wall of tissue separating the heart's right and The heart's right and the left side. एक प्रकार का टिश्यू है, एक प्रकार का ऊतक है जो हृदय के दोनों हिस्से को, लेफ्ट और राइट हिस्से को, दाएँ बाएँ हिस्से को पृथक करता है, वो सेप्टम कहलाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। <coughs> थर्टी फोर, कौन से मानव अंग के क्षतिग्रस्त या ठीक से काम न करने की स्थिति में रोगी को डायलिसिस की सलाह दी जाती है? कोई व्यक्ति डायलिसिस कब करवाता है? ए गुर्दा, बी कलेजा, सी पेट, डी हृदय, है ना। गुर्दा बोले तो किडनी या वृक्क, कलेजा बोले तो यकृत या लीवर, पेट बोले तो स्टमक और हृदय बोले तो हार्ट। तो इसमें से किसके खराब होने पर व्यक्ति डायलिसिस कराता है? बड़ा इजी क्वेश्चन है। किडनी या वृक्क के प्रॉपर ढंग से वर्क न करने पर, खराब होने पर व्यक्ति को डायलिसिस करवाना पड़ता है। मैं आपको बता चुका हूं, पहले पढ़ा चुका हूं कि हमारे शरीर में जो लीवर होता है ना, जो यकृत होता है बेटा, ये यकृत क्या करता है, हमारे शरीर में जो एक खतरनाक पदार्थ अमोनिया बनता है उसको कम हानिकारक पदार्थ यूरिया में कन्वर्ट कर देता है और इसको रक्त में मिला देता है। अब यूरिया भी हमारे शरीर के लिए घातक है, तो ये जो आपका यूरिया है इसको शरीर से बाहर करने का काम करते हैं हमारे शरीर के ये एक जोड़ी किडनी। ये यूरिया मिला हुआ ब्लड इस किडनी में जो है वो आपका जाता है। किडनी एक फिल्टर है, एक छन्ना है जो यहाँ से रक्त से यूरिया को अलग करता है, इसमें पानी मिलाता है, 95% पानी मिलाता है, लगभग 5% के आसपास यूरिया, और इससे बनाता है urea plus water is equal to urine. इससे बनाता है मूत्र, जो इस मूत्राशय में जा करके, यूरिनरी ब्लेडर में जा करके इकट्ठा होता है और समय समय पर हमारे शरीर से बाहर कर दिया जाता है। तो यूरिन के रूप में हमारे ब्लड का यूरिया बाहर निकल रहा है। तो यदि आपकी किडनी प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पा रही है तो आपके ब्लड से यूरिया का छनन नहीं हो पाएगा, ब्लड विषाक्त हो जाएगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, कृत्रिम तरीके से अपने ब्लड को फिल्टर कराना पड़ेगा बीच-बीच में, है ना। आपके शरीर से ब्लड को निकालेंगे एक कृत्रिम गुर्दे के माध्यम से, वहाँ से यूरिया को छान करके फिर से ब्लड को आपको चढ़ा देंगे, तो वो प्रक्रिया कहलाती है डायलिसिस। अगला क्वेश्चन।
उत्सर्जी ग्रंथियों का मुख्य कार्य होता है ए पसीना निकालना, बी त्वचा का रंग बनाना, सी शरीर में बाल का निर्माण करना, डी वृद्धि के हार्मोन निर्मित करना। अब देखो, प्रमुख उत्सर्जी अंग तो अभी जो मैंने बताया वो है। ये पूछता है मानव शरीर का सबसे प्रमुख उत्सर्जी अंग क्या होता है? तो मानव शरीर का सबसे प्रमुख उत्सर्जी अंग कहलाता है किडनी या वृक्क। लेकिन ये तो मूत्र निकालता है, लेकिन इसमें तो ऑप्शन ही नहीं है ना मूत्र का। लेकिन हमारे शरीर में बहुत सारे उत्सर्जी पदार्थ बनते हैं। जो मैं श्वास छोड़ रहा हूँ, आप श्वास छोड़ रहे हो, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, वो भी एक उत्सर्जी पदार्थ है। आप जो मल त्याग करते हो वो भी उत्सर्जी पदार्थ है, यूरिन त्याग करते हो वो भी उत्सर्जी पदार्थ है, आप जो पसीना निकालते हो वो भी उत्सर्जी पदार्थ है। लेकिन सभी के लिए उत्सर्जी अंग अलग अलग है। कार्बन डाइऑक्साइड त्यागने के लिए उत्सर्जी अंग हमारा फेफड़ा है, यूरिन त्यागने के लिए उत्सर्जी अंग हमारा मूत्राशय है, मल त्यागने के लिए उत्सर्जी अंग हमारा मलाशय है। उसी प्रकार से पसीना निकालने के लिए हमारा उत्सर्जी अंग क्या है? त्वचा या फिर हमारा स्किन। हमारे स्किन में स्वेट ग्लैंड पाए जाते हैं, स्वेद ग्रंथियां पाई जाती हैं, जिनके माध्यम से पसीने के रूप में उत्सर्जी पदार्थ हमारे शरीर से बाहर निकलते हैं। ये जो आपका स्वेट ग्लैंड होते हैं, ये केवल हमारे शरीर से पसीने के रूप में उत्सर्जी पदार्थों को ही बाहर नहीं निकालते, ये पसीना का सेक्रेशन करके, पसीने का स्त्रावण करके हमारे शरीर का ताप नियमन, टेम्परेचर रेगुलेशन भी करते हैं बेटा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन है, श्वसन तंत्र के ऊपरी भाग में, श्वसन तंत्र के ऊपरी भाग में छोटी केस जैसी, बाल जैसी संरचनाएं होती हैं, जिन्हें खाली स्थान कहा जाता है। ए वायु नली, बी पपनिया, सी विल्ली, डी वायु कोष्ठिका। देखो देखो अपने अपने नाक में झांको, क्या आंसर होगा छत्तीस का? अब नाक के बाल को इमेजिन मत करना, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। ये पपनिया जो होता है इसको सीलिया भी कहा जाता है। हमारा जो श्वसन तंत्र होता है, राइट आंसर यही है। हमारा जो श्वसन तंत्र होता है ना, उसमें जब आप भीतर की ओर श्वास लेते हो तो आपके नाक के भीतर थोड़ा और अंदर जाओगे तो यहाँ पे तो जो आपको दिखता है, जहां तक आपका उंगली जाता है, वो वास्तविक नाक नहीं है। उसके भीतर जब आपने कभी कोविड टेस्ट किया कराया होगा तो एक जो भी स्टिक के सामने जो आपका रुई वगैरह लगा करके काफ़ी अंदर तक जो आपका डाला गया होगा ताकि म्यूकस मिल सके आपके नाक से, चिपचिपा पदार्थ, ठीक है। साथ ही साथ उसमें ऐसे रोम सरीके, बाल सरीके संरचनाएँ रहती हैं बेटा, ये सीलिया होता है। ये म्यूकस या सीलिया क्या करते हैं? ये आपकी सुरक्षा करते हैं। किससे? जो भी आप धुआँ या फिर धूल ये सब इनहेल करते हो तो वो सीलिया जो है एकदम बाल के गुच्छे समान संरचना रहता है, वो एक फिल्टर का काम करता है और बहुत सारी चीजें आपके इस म्यूकस में चिपक जाती हैं। इसीलिए ज़्यादा धूल धक्कड़ में आप जाते हो, दूसरे दिन आपके नाक से गंदगी क्यों निकलती है? वो शरीर से गंदगी को बाहर करने की प्रक्रिया है, ठीक है। तो जो रोम जैसी संरचनाएँ होती हैं उसको सीलिया कहा जाता है। इंग्लिश वर्ड याद रखो, पपनी वपनी नाम मत याद रखो, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन एक अवशेषी अंग है? निम्न में से कौन एक वेस्टिजियल ऑर्गन है? ए हृदय, बी गुर्दा, सी फेफड़े, डी पुच्छ। अब कई लोग अवशेषी अंग को समझते नहीं है, कई लोग अवशेषी अंग को उत्सर्जी अंग समझ लेते हैं। अवशेषी अंग अलग चीज होता है, वेस्टिजियल ऑर्गन अलग चीज होता है। ऐसा ऑर्गन जो आपके, मेरे या किसी दूसरे जीव के भी हो सकता है, शरीर में है, बट उसका कोई काम नहीं है। उसको यदि आपके शरीर से हटा भी दिया जाए तब भी आपके शरीर को, आपके बॉडी को, आपके मेटाबॉलिज्म को, आपके किसी भी पार्ट को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो क्या कहलाएगा? अवशेषी अंग कहलाएगा। जैसे हमारे नाखून काट के फेंकते हो ना हर हफ्ते, कोई फर्क पड़ता है? नहीं पड़ता। बाल कोई फर्क पड़ता है? नहीं फर्क पड़ता। दाढ़ी कोई फर्क पड़ता है? नहीं। इवन पुरुषों में तो जितने भी शरीर में बाल है, किसी भी हिस्से का बाल हो, वो सभी अवशेषी अंग की कैटेगरी में ही आता है, ठीक है। आपके जो ये कान है, ये जो मेरे कान है, है ना, ये ये वाला हिस्सा ना तो इतने बड़े हैं हाथी टाइप की हम हिला के मक्खी मच्छर भगा सकें, ठीक है। तो ये भी कोई काम के नहीं है, ये बस ये चश्मा अटकाने के और ये माइक अटकाने के काम आते हैं। वैसे पहले जब मनुष्य बंदर हुआ करता था तो उसका कुछ हिस्सा पुच्छ के रूप में अभी भी हमारे रीढ़ की हड्डी के नीचे है, वो भी एक प्रकार का क्या है आपका अवशेषी अंग है। बहुत सारे अवशेषी अंग है ना, इस पीडीएफ को डाउनलोड करके सबको याद कर लेना, ठीक है। क्या देखो मैंने आपको बताया, जैसे कि हमारा विजडम टीथ, अक्ल की दाढ़, तुम्हारा अंतिम दाढ़ा, ठीक है, दाढ़ा याद है ना। देखो मैंने दाढ़ा दो प्रकार का बताया है, एक प्रीमोलर बताया था जो दो टो होता है, और एक बेटा मैंने मोलर पढ़ाया हुआ है आपको जो तीन टो होता है। तो पहला का दो, अंतिम का जो तीसरा आता है ना, वो बीस इक्कीस साल, कई लोगों के पच्चीस साल में आता है, जब बुद्धि आ जाती है तब आता है, इसीलिए उसको विजडम टीथ कहते हैं। वो भी कोई काम का नहीं है, इतना पीछे रहता है कि वो भोजन वहां तक ढंग से जाता ही नहीं है, वो नहीं रहेगा तब भी चलेगा, चबाने में कोई योगदान नहीं देता वो आपका। उसी प्रकार से अपेंडिक्स, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, हमारे यहाँ लार्ज इंटेस्टाइन जो होता है, जो बड़ी आंत होता है, ऐसे बड़ी आंत रहता है ना हमारा, ये बड़ी आंत में इस तरीके से जो निकला हुआ एरिया है, यही है वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स। पहले जब मनुष्य कच्चा मांस, कच्चा मांस या फिर कच्चे सब्जी पौधे फल वगैरह खाता था तो उस समय एक्स्ट्रा सेलुलोज वगैरह को पचाने के लिए ये वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स हमारे शरीर में काम करता था। बट करोड़ों वर्षों से मनुष्य अब पका हुआ भोजन खा रहा है तो इसका कोई काम नहीं रह गया है। ये अभी भी जानवरों में रहता है, जो कच्चा चीज खाते हैं उनको पचाने के लिए। इसको भी काट करके निकाल देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ना। बॉडी हेयर मैंने बता दिया, विजडम टीथ मैंने बता दिया, ये आपका कान जो है वो बता बता दिया। आ करोगे तो अंदर में एक तो लटकता हुआ जो टॉन्सिल है वो भी कोई काम का नहीं है, वो मैंने आपको बता दिया। मेल के निप्पल्स कोई काम के नहीं है। फीमेल के निप्पल में तो आपका ब्रेस्ट ग्लैंड होता है, स्तन ग्रंथियां होती हैं जो कि आपका उपयोगी हैं, लेकिन मेन मेल के निप्पल कोई काम के नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे हमारे बॉडी ऑर्गन हैं जो काम के नहीं है, वो सारे वेस्टिजियल ऑर्गन की कैटेगरी में आते हैं। अगला, ठीक है, मैं हालांकि मैं कहीं पढ़ा नहीं हूं, मैं बीच में यहाँ पे थोड़ा सा एक चीज शेयर करना चाहता हूँ, ठीक है। आ, मुझे लगता है कि आपकी पैर की जो चीनी उंगली है वो भी धीरे धीरे अवशेषी अंग की कैटेगरी में आ जाएगी। कई लोगों की चीनी उंगली, समझ रहे हो ना मैं जो पैर की चीनी उंगली बोल रहा हूँ, कई लोगों की चीनी उंगली पूरी तरीके से विलुप्ति कगार पे चली गई है। एकदम छोटा है, छोटा भी रहता है तो सिकुड़ा हुआ रहता है, ठीक है, वो कट भी जाएगा तब भी फर्क नहीं पड़ना है, ठीक है। बट विज्ञान में कहीं पर उसका उल्लेख नहीं है वेस्टिजियल ऑर्गन के रूप में, ये केवल मेरा मत है। <clears throat> चलिए अड़तीसवां नंबर का क्वेश्चन आपने पढ़ लिया क्या? हाइपोथैलेमस, जिसको हिंदी में अधश्चेतक भी कहते हैं, खाली स्थान का एक छोटा क्षेत्र होता है जो मानव शरीर के कई महत्वपूर्ण कार्यों में जरूरी भूमिका निभाता है। कहाँ रहता है भाई हाइपोथैलेमस? पेट में, यकृत में, गुर्दा में, मस्तिष्क में, ठीक है। तो जब हम नर्वस सिस्टम पढ़ते हैं, नर्वस सिस्टम में हम जब ब्रेन पढ़ते हैं, ठीक है, तो ब्रेन पढ़ाने के दौरान हम अध्ययन करते हैं मस्तिष्क में क्या पाया जाता है, आपका हाइपोथैलेमस पाया जाता है। देखो मस्तिष्क के मुख्यतः तीन भाग होते हैं, fore brain, mid brain, hind brain, या उसको हम frontal lobe, occipital lobe, parietal lobe कहते हैं, ठीक है। तो मैं डिटेल से उसको अध्यापन करवाता हूँ, तो इसमें याद रखना ये जो हाइपोथैलेमस है बड़े काम की चीज है, ताप नियमन का ये काम करता है और ये मस्तिष्क का क्या है आपका हिस्सा है। शुद्ध हिंदी में इसको अधश्चेतक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, कशेरुक मानव में निम्नलिखित में से आ, किस शरीर प्रणाली का हिस्सा है? कशेरुक, कशेरुकी, कशेरुक वर्ड किससे बना है? कशेरुक मतलब होता है, कशेरुक दंड मतलब रीढ़ की हड्डी, रीढ़ की हड्डी।
या इसको हम वर्टिब्रेट्स भी कहते हैं। ऐसे जीव जिनके शरीर में रीढ़ की हड्डियाँ पाई जाती हैं, वर्टिब्रेट्स कहते हैं उनको, और शुद्ध हिंदी में उनको कशेरुकी कहा जाता है। तो कशेरुकी की पहचान क्या है? कशेरुक दंड, कशेरुक दंड, रीढ़ की हड्डी या वर्टिब्रा, है ना, उसी को वर्टिब्रेट्स कहा जाएगा, है ना। ऐसा एनिमल, ऐसा जीव जिनके शरीर में वर्टिब्रेट्स है, वर्टिब्रा है, वो वर्टिब्रेट्स कहलाएगा, है ना। जिनके शरीर में रीढ़ की हड्डी है, कशेरुक दंड है, वो कशेरुकी कहलाएगा, ठीक है। तो <clears throat> जो हम 11 फाइलम पढ़ते हैं ना, 11 फाइलम जो हम पढ़ते हैं, उसमें से 11वां नंबर का फाइलम हम क्या पढ़ते हैं? कॉर्डेटा। और कॉर्डेटा ही वो फाइलम है या संघ है जिनके शरीर में रीढ़ की हड्डियाँ पाई जाती हैं, है ना। अगला question, question number 40, cryptogam क्या है? अब क्रिप्टोगैम को क्रिप्टो करेंसी जो वर्तमान में चल रहा है उससे मत समझ लेना, ये बॉटनी का क्वेश्चन है, ठीक है। क्रिप्टोगेम्स किसको कहते हैं? आवृत बीज वाले पौधे, पुष्पीय पौधे, गैर पुष्पीय पौधे, अनावृत बीज वाले पौधे। तो क्रिप्टोगैम कहा जाता है ऐसे पौधे जिनमें जो है आपका आ, कहना चाहिए फूल नहीं बनता है, है ना। फूल या जो बीज होते हैं बीजाणुओं के माध्यम से, स्पोर्स के माध्यम से जिनमें प्रजनन होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? आ, आंसर जाएगा आपका सी, ठीक है। गैर पुष्पीय पौधे जिनमें फूल जो है नहीं होते उनको क्रिप्टोगैमी कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मेंढकों में रूपांतरण किसके द्वारा नियंत्रित होता है? एड्रीनेलिन, मेलाटोनिन, इंसुलिन, थायरॉक्सिन। मेंढकों में आपका रूपांतरण मतलब मेंढकों में वृद्धि किसके द्वारा होती है? तो देखो बेटा, एक थायराइड ग्रंथि के द्वारा स्रावित होने वाला जो थायरॉक्सिन हार्मोन है, इसी को ग्रोथ हार्मोन भी कहते हैं, इसी को वृद्धि हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। मनुष्य सहित बाकी जो आपके कॉर्डेट्स हैं, बाकी जो आपके कशेरुक कशेरुकी संघ के जीव हैं, उन सभी में वृद्धि के लिए उत्तरदायी ये थायरॉक्सिन हार्मोन ही होता है, चाहे मनुष्य हो चाहे मेंढक हो, सभी कशेरुकियों का वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक हार्मोन कौन सा है? ये थायरॉक्सिन हार्मोन, जिनको शॉर्ट में टीएचबी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन सा छोटी आंत में पाया जाने वाला जीवाणुओं का समूह है जिनकी जल में मौजूदगी रोग कारक सूक्ष्म जीवों के द्वारा संदूषण का संकेत देती है? A Streptococcus, B Pseudomonas, C Clostridium, D coliform. ये सभी किसके नाम हैं? ये सभी जीवाणुओं के नाम हैं।
ये सभी बैक्टीरिया के नाम है। क्वेश्चन आपका क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन पूछ रहा है कि हमारा जो इसमें स्मॉल इंटेस्टाइन है बेटा, हमारी छोटी आंत है, उसमें कई प्रकार के जीवाणु पाए जाते हैं, जिसमें से एक जीवाणु समूह इसमें से एक है है ना, जो हमारी छोटी आंत में पाया जाता है। अब ये जीवाणु जो समूह है, ये जो या जो जीवाणु है, ये केवल हमारी छोटी आंत में नहीं पाया जाता, ये कभी कभार दूषित पानी में भी पाया जाता है, ठीक है। हालाँकि ये, चलो आंसर दे दे रहा हूं फिर समझा रहा हूं, ये है कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया, आंसर जाएगा डी। अब ये कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया हमारी छोटी आंत में पाया जाता है और मैंने कहा कभी-कभी ये दूषित जल में भी पाया जाता है। तो ये बैक्टीरिया उतना हानिकारक नहीं है। अगर किसी जल में कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया उसको पी लिए तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपका शरीर तुरंत जो है रोगी नहीं बनेगा, क्योंकि ऑलरेडी आपके स्मॉल इंटेस्टाइन को तो उसकी आदत है ही। लेकिन अगर किसी दूषित जल में कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया पनप सकता है तो बाकी खतरनाक बैक्टीरिया भी पनप सकते हैं। तो अगर किसी जल का हम टेस्ट करते हैं और उसमें कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया पाया जा रहा है तो ये दर्शाता है कि वो पानी तरीके से क्या है, दूषित है, या उसमें बाकी बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, ठीक है। तो कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया का किसी भी जल में होना ये चीज इंगित करता है कि उस जल में रोगजनक और जीवाणु भी हो सकते हैं। तो छोटी आंत में पाई जाने वाले बैक्टीरिया याद रख लेना कॉलीफॉर्म। अगला क्वेश्चन देखते हैं 43, लाइपेज एंजाइम का उत्पादन शरीर के किस अंग द्वारा किया जाता है? ए फेफड़ा, बी लार ग्रंथि, सी यकृत, डी अग्नाशय पेनक्रियास, ठीक है। तो जो हमारा अग्नाशय है, मैं इसको डिटेल में पढ़ाया हूं कि अग्नाशय जो होता है वो एक प्रकार का एंडोक्राइन ग्लैंड भी है और एक प्रकार का एक्सोक्राइन ग्लैंड भी है, अंतःस्रावी बहिःस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है। इसीलिए अग्नाशय में आपके हार्मोन भी बनते हैं, अग्नाशय में आपके एंजाइम भी बनते हैं, जिसमें से एक एंजाइम है लाइपेज एंजाइम। लाइपेज एंजाइम का मेन काम होता है आपका वसा का पाचन करना, वसा को तोड़ना। तो इसका राइट आंसर जाएगा आपका डी। चलिए इसको एक्सप्लेन है, एक्सप्लेन को आप पढ़ना पीडीएफ में, ठीक है। लाइपेज एंजाइम के द्वारा जो है वो आपका मेन वसा का पाचन होता है और ये किसमें पाया जाता है, अग्नाशय में। यहाँ पे चित्र देखो गलत है बेटा, ये चित्र गलती से यहाँ पे आ गया है, यहाँ पे एक्चुअल में अग्नाशय का चित्र जो है वो आपका होना था, है ना। मैं आपको जो पीडीएफ भेजूंगा ना उसमें ये चित्र हटा दूंगा, पता चल रहा है इधर अग्नाशय लिखा हुआ है, इधर लार ग्रंथि का चित्र है, दूसरे क्वेश्चन का इमेज दूसरे में आ गया है, इसको ध्यान मत देना। लाइपेज एंजाइम कहाँ मिलता है, अग्नाशय में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
हाँ, पेनिसिलिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? A madam Marie Curie, B Alexander Fleming, C Alexander Graham Bell, D Pierre Curie. बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ही परंपरागत क्वेश्चन है, ठीक है। पेनिसिलिन जो फेमस आपका बोलना चाहिए वैक्सीन है, इसके आविष्कारक कौन है आपके? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। याद रखिएगा नाम क्या, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का। तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का ये वास्तविक फोटो है, रेयर फोटो है। इन्होंने जो है आपका 1928 में, ये तिथि भी याद रखना है ना, पेनिसिलिन जो आपका वैक्सीन है वो कब खोजा गया आपका 1928 में, किसके द्वारा? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा। अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 45। खाली स्थान कोशिकाओं, ऊतकों और सूक्ष्मदर्शी से देखे जाने वाले अंगों की सूक्ष्म शारीरिक संरचना का अध्ययन है। मतलब सूक्ष्म जो आपके अंग हैं, छोटे-छोटे अंग हैं जो माइक्रोस्कोप से देखे जाते हैं, लाइक हमारे टिश्यू हो गए, सेल हो गए, उनका अध्ययन करना क्या कहलाता है? पेलियोन्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी, इक्थोलॉजी, इक्थाइलॉजी या एंटोमोलॉजी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है हिस्टोलॉजी। अब इसमें कंफ्यूज मत होना कि सर सेल मतलब कोशिका, सेल का अध्ययन कहलाता है साइटोलॉजी, बिल्कुल सही हो आप। कोशिका का अध्ययन कोशिका विज्ञान कहलाता है, सेल का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है, लेकिन इसमें सेल का अध्ययन नहीं बोल रहा है, ये बोल रहा है कि सेल, टिश्यू, इस प्रकार के जो छोटे अंग जिनका सूक्ष्मदर्शी से अध्ययन करते हैं वो क्या कहलाता है, तो उसको कहते हैं अपन हिस्टोलॉजी के नाम से जो है वो आपका जानते हैं। अगला क्वेश्चन, हाइबरनेशन या शीत निद्रा शब्द की परिभाषा क्या है? हाइबरनेशन किसको कहते हैं? ए पक्षियों में बसंत के समय अति सक्रियता की अवस्था, बी बरसात के मौसम में खुद को बचाने के लिए पक्षियों द्वारा आवास घोंसला का निर्माण, सी कुछ पशुओं में शीत ऋतु के दौरान कम चयापचयी गतिविधियों की अवस्था, मतलब शीत ऋतु के दौरान मेटाबॉलिक एक्टिविटी कम हो जाना, डी पशुओं में सर्दी के मौसम के लिए गर्मियों में भोजन संरक्षण की एक आदत। हाइबरनेशन, आप अगर जियोग्राफी नेशनल क्या बोलते हैं आपका एनिमल प्लेनेट वगैरह नेशनल जियोग्राफिक चैनल देखते होगे तो उसमें आपने पोलर बेयर ध्रुवीय भालू देखा होगा, जो कि चार महीने पाँच महीने की शीत निद्रा में चले जाते हैं। शीत निद्रा में मतलब सो जाते हैं ऐसा नहीं है, वो अपने आप को एक गुफा में बंद कर लेते हैं अच्छा खासा खा आके, और वो हाइबरनेशन मोड में चले जाते हैं। हाइबरनेशन मोड क्या होता है, ठीक है, हाइबरनेशन मोड में <clears throat> उनकी जो दिल की धड़कन है, हार्ट बीट है, और उनकी साँसें जो है वो धीमी हो जाती हैं। उनका पूरा का पूरा मेटाबॉलिक प्रोसेस धीमा हो जाता है, जिससे बहुत कम ऊर्जा आपका खर्च होता है और वो लंबे समय तक बिना खाए पिए जो है वो आपका रह सकते हैं, अपने शरीर में संचित फैट के माध्यम से ही वो जी सकते हैं। तो इस प्रकार का जो आपका गुण है वो ध्रुवीय भालुओं में, कुछ जो आपके बोलना चाहिए मार्सुपियस एनिमल होते हैं जो ऑस्ट्रेलिया वगैरह में पाए जाते हैं, कुछ गिलहरी वगैरह होती है, इनमें जो है ये गुण पाया जाता है। ठीक है, तो राइट आंसर हाइबरनेशन का मतलब क्या होगा कि कुछ पशुओं में शीत ऋतु के दौरान, खास करके ठंड के मौसम में, है ना, जो उनकी मेटाबॉलिक गतिविधियाँ होती हैं वो कम हो जाती हैं। ठीक है, बाहर नहीं निकलते, ठंड में कौन मरेगा। अगला क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं। 47 खाली स्थान विषाणुओं का अध्ययन है। विषाणुओं का अध्ययन क्या कहा जाता है? Mycology, virology, proto protozoology, para parasitology. ठीक है, वायरस का अध्ययन कहलाएगा वायरोलॉजी। तो विषाणुओं का वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? वायरोलॉजी कहलाता है। बाकी का क्या मतलब होता है वो भी देख लो। वायरोलॉजी मतलब वायरस का अध्ययन, माइकोलॉजी मतलब कवक का अध्ययन, फंगस का अध्ययन क्या कहलाता है आपका? माइकोलॉजी जो है वो आपका कहलाता है। प्रोटोजोलॉजी, प्रोटोजोलॉजी मतलब प्रोटोजोआओं का अध्ययन, पैरासिटोलॉजी मतलब पैरासाइट्स अर्थात परजीवियों का अध्ययन कहलाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, चेचक के टीके की खोज किसने की? पेनिसिलिन का बताया, एक खोजकर्ता कौन? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। चेचक भी बहुत महत्वपूर्ण है। चेचक के टीके की खोज किसने की है? Jonas Salk, Louis Pasteur, Edward Jenner, Leon Calmette. चारों का नाम फेमस है, चारों ने कुछ न कुछ खोजा है, लेकिन यहाँ पे चेचक के टीके की बात हो रही है। एडवर्ड जेनर, चेचक का टीका किसने खोजा है? एडवर्ड जेनर के द्वारा चेचक का टीका जो है वो आपका खोजा गया है। सभी का पता दे रहा हूं मैं क्या क्या खोजे हैं वो। एडवर्ड जेनर को याद रखना चेचक की खोज के लिए, मतलब चेचक के टीके की खोज के लिए। जोनास ई साल्क या केवल जोनास साल्क याद रखो, इन्होंने पोलियो का जो है पहला टीका जो है खोजा था, पोलियो का वैक्सीन जो है आपका खोजा था। ठीक है, इसके अलावा लुई पास्चर का नाम ऑप्शन में मिला आपको। लुई पास्चर ने पास्चराइजेशन खोजा है, रेबीज वैक्सीन खोजा है, कालरा या हैजा का वैक्सीन खोजा है, एंथ्रेक्स का वैक्सीन खोजा है। उसके बाद एक नाम मैंने ऑप्शन में रखा है लियोन कैलमेट का। लियोन कैलमेट ने famous bacillus Calmette Guerin BCG का टीका जो टीबी या यक्षमा या तपेदिक रोग के लिए दिया जाता है वो खोजा है।
तो एक ही क्वेश्चन में चार खोजकर्ता मिल गए, पाँच खोजकर्ता हमने इस एमसीक्यू सेशन में पढ़ा। एक तो हमने पढ़ा पेनिसिलिन के खोजकर्ता कौन है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया, एडवर्ड जेनर ने किया। और क्या बताया मैंने आपको, जोनास साल्क, जोनास साल्क ने पोलियो वैक्सीन का खोज किया। लुई पास्चर, लुई पास्चर ने पास्चराइजेशन, इसके अलावा रेबीज वैक्सीन, एंथ्रेक्स वैक्सीन को खोजा है। और लियोन कैमलेट, लियोन कैमलेट को याद रखना, लियोन कैलमेट को याद रखना, बेसिलस कैलमेट ग्यूरिन बीसीजी जिसका फुल फॉर्म होता है, बीसीजी का टीका या टीबी रोग का टीका इसने खोजा है। अगला क्वेश्चन, पेनिसिलिन जो दुनिया की पहली एंटीबायोटिक दवा है किसने खोजी थी? ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोजा है। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। <clears throat> खाली स्थान में लिंगुअल लाइपेज नामक एंजाइम होता है जो वसा को तोड़ता है। ठीक है, <clears throat> लाइपेज नामक एंजाइम किसमें होता है जो वसा को तोड़ता है? छोटी आंत, बड़ी आंत, लार और अमाशय। अब देखो लाइपेज दो प्रकार का होता है, एक अग्नाशयी लाइपेज होता है जिसका एक क्वेश्चन आया था, और एक आपका लार ग्रंथि का लाइपेज होता है जिसको लिंगुअल लाइपेज कहते हैं। ठीक है, वो जो एक लार ग्रंथि वाला चित्र था ना, वो एक्चुअल में इसमें आना था, गलत सेट हो गया आई थिंक लगता है। हाँ है इसमें, देखो ये देखो, ये यहाँ पे तीन लार ग्रंथि आप देख लो, ये मनुष्य का जबड़ा है, ऊपर की ओर देखो एक लार ग्रंथि है पैरोटिड ग्लैंड है ना, ऊपरी जबड़े के ऊपर की ओर पैरोटिड ग्लैंड रहता है, और निचले जबड़े के नीचे की ओर जो है दो ग्रंथियां, दो लार ग्रंथियां होती हैं, सब लिंगुअल ग्लैंड और सब मैंडिबुलर ग्लैंड। इसको मैंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है, आई थिंक यूट्यूब भी, यूट्यूब में भी वीडियो मिल जाएगा। तो इसमें से जो सब लिंगुअल ग्लैंड है, इससे लिंगुअल लाइपेज आपका एक एंजाइम निकलता है, इसका भी काम वसा को तोड़ना है। इससे पहले जो मैंने आपको अग्नाशयी लाइपेज बताया जो कि अग्नाशय से निकलता है, उसका भी काम आपका वसा को तोड़ना है, लेकिन दोनों अलग-अलग जगह से स्रावित होते हैं। लिंगुअल लाइपेज जो है वो आपका ये सब लिंगुअल ग्लैंड अर्थात लार ग्रंथि से निकलता है, इसीलिए इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, लार ग्रंथि से लिंगुअल लाइपेज निकलता है। ठीक है, जबकि सामान्य लाइपेज अगर रहेगा तो ऑप्शन में अग्नाशय जो है वो आपका होना था। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा आज का सेशन जो है यहीं पे एंड होता है। आप सभी को पता है यदि हमारे किसी भी एमसीक्यू सेशन, चाहे वो विज्ञान का हो, छत्तीसगढ़ का हो, इंडियन जीएस का हो, यदि आप उसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो निःशुल्क डाउनलोड कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन के free content वाले फोल्डर में जाकर के। एप्लीकेशन डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। इसके अलावा प्रयोगशाला परिचारक, भृत्य चौकीदार, स्वीपर, इन सभी के लिए क्रैश कोर्स मात्र नौ सौ नब्बे रुपये में हमारे एप्लीकेशन में अवेलेबल है, जिसमें सारे सब्जेक्ट मेरे द्वारा ही आपका पढ़ाए गए हैं।
आप इसका लाभ ले सकते हैं, चाहे तो क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लीजिए और अपनी तैयारी बहुत अच्छी कर सकते हैं, अपने सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी को आप एक कदम आगे लेकर के जा सकते हैं। इसके अलावा एडीओ के लिए, सीजीपीएससी के लिए, व्यापम के लिए सब्जेक्ट वाइज अलग-अलग कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, उसको भी आप हमारे एप्लीकेशन पे चेक कर सकते हैं। तो मिलता हूं मैं आपको अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।